So hello students, how are you all, जय हिंद टू ऑल ऑफ you. आज आपके साथ डिस्कशन करने जा रहा हूँ class 12 physics का हमारे बहुत interesting topic alternating current chapter number 7। इसका one shot होने वाला है। One shot का मतलब बिल्कुल भी ये नहीं होने वाला कि मैं कुछ भी इसमें छोड़ूंगा, मैं कंप्लीट कराऊंगा। बस इतना होगा कि मैं एक ही वीडियो को एक पूरे एक ही सेगमेंट पे पूरी वीडियो बनेगी, स्प्लिट होकर नहीं बनेगी। लेकिन आपको हिदायत है कि आप प्लीज़ अगर आप नहीं देख पाओगे पूरा वीडियो उसको तोड़ कर देखना, क्योंकि इसमें सारी चीज़ें होंगी। 2 घंटे का अगर ये वीडियो बनता है, इसे एक एक घंटे के 2 में या फिर आधे आधे घंटे के 4 में या फिर 15-15 मिनट के 8 में, जैसे भी हो सके उतने स्लॉट्स में देख लेना। ये आप पर डिपेंड करता है कि आप इसे कैसे कैसे खत्म कर रहे हो, क्योंकि मैं सारे टॉपिक कवर कराऊंगा, एक भी नहीं छोड़ूंगा। इवन जो ऐसी चीज़ें हैं जो अक्सर छोड़ दी जाती है डिटेल क्लासेस में, वो भी मैं आपको कराता हुआ चलूंगा, क्योंकि मेरा मोटिव है कि हम one shot बना रहे हैं। लेकिन अगर आपने ना आपकी प्रिपरेशन अच्छी नहीं हुई है अभी तक, क्योंकि मैंने इससे पहले आपको स्ट्रेटेजी वीडियो वगैरह दिए थे, इन वीडियोस पे 100% रिलाई करो। Atoms, nuclei, dual nature of radiation matter, और अभी ये यानी कि alternating current पढ़ाता हुआ मैं पीछे की तरफ आ रहा हूँ। उसके बाद मैंने ऑप्टिक्स वगैरह, इलेक्ट्रोस्टैट्स, मैग्नेटोस्टैट्स वगैरह को हम कवर करेंगे, पूरी फिजिक्स खत्म हो जाएगी। आप सिर्फ इन one shot को पढ़ो। कैसे पढ़ोगे? किताब कॉपी सब दूर रख के पढ़ो। अभी एक सिर्फ रफ कॉपी अपने हाथ में रखो, क्योंकि सारे नोट्स मैं आपको प्रोवाइड करा दूंगा। 9520387009 मेरा व्हाट्सएप है, मुझे व्हाट्सएप करने की कोशिश करना ताकि मैं आपके लिए कोई भी प्रॉब्लम हो तो उसको रिजॉल्व करूं। लेकिन यार प्लीज़ जितना पॉसिबल काम है वो मैं यहाँ पर अभी कर रहा हूँ। मेरे और कुछ एडवाइस देने से उनसे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, जो मैं अभी पढ़ा रहा हूँ ये बहुत फर्क पड़, पड़ देगा। इसलिए ध्यान से वीडियो को देखना। मैं जल्दी जल्दी इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि मैं चाहता हूँ कि हमारा टाइम पढ़ाई पे ज़्यादा यूटिलाइज हो। अभी बज गया एक बज के तीस मिनट होने वाला है बस सुबह का, यानी मॉर्निंग का, मिडनाइट चल रही है और मैं यहाँ पर आपके लिए वीडियो बना रहा हूँ। तो कोशिश करो आप भी वीडियोस के साथ जस्टिस करना, पूरा पूरा जस्टिस करना, ठीक है। अभी मैं बना रहा हूँ वीडियो आपके लिए alternating current पर। अब ध्यान, ध्यान से देखते हैं कैसे कैसे होगा। स्टार्टिंग से पढ़ रहे हैं पहले, सबसे पहले सब टॉपिक्स आप इन्हें ध्यान से पढ़ लो। लगभग 12-13 टॉपिक हमें कवर करने हैं, एक एक टॉपिक कवर होगा। मैं मोटा मोटा बोल देता हूँ जो जो हमें लगभग पढ़ना है। हमें पढ़ना है alternating current कहते किसे हैं, इनिशिएशन से आएंगे, इक्वेशन कैसे आती है वो भी देखेंगे कि I is equal to I net I naught sine omega T, शायद आपने कभी पढ़ा होगा, वो हम डिटेल में पढ़ेंगे। ईएमएफ किसे कहते हैं देखेंगे क्या क्या होता है, आईआरएमएस वैल्यू क्या होती है, I average क्या होता है, फिर हम देखेंगे एलसी क्या, एलसीआर क्या होता है, एल सर्किट किसे कहते हैं, pure resistor, pure inductor, pure capacitor की कंडीशन क्या होती है, रेजोनेटिंग फ्रिक्वेंसी क्या होती है, क्यू फैक्टर किसे कहते हैं, रेजोनेटिंग कर्व वगैरह बनते हैं उसमें क्या क्या होता है, पावर क्या होती है जो पावर निकलती है, इंस्टेंटेनियस पावर एवरेज क्या होती है, वो हम कंप्लीट देखेंगे। फिर फाइनली कुछ छोटे मोटे टॉपिक जैसे वाटलेस करंट उसी में आ जाएगा, ac generator हमारा लास्ट टॉपिक है जो हमने क्लास टेंथ में पढ़ा रहता है वो आ जाएगा, टॉपिक ही खत्म। लेकिन क्या कराऊंगा, डेरिवेशन भी कराऊंगा, अभी हाथों हाथ कराऊंगा ताकि आप लोगों को प्रॉब्लम ना हो फ्यूचर में। इसलिए अभी ध्यान से पढ़ो, टाइम लगेगा यार, नो डाउट लगता है तो लगे, 3 बज जाएगा, 4 बज जाएगा सुबह का, कोई बात नहीं, आराम से देखेंगे। देखो यार, ठीक है, अब बहुत ध्यान से पढ़ना है, आराम से पढ़ना है, स्टार्टिंग से पढ़ेंगे बहुत ध्यान से। देखो सबसे पहले एक सिचुएशन को हम समझते हैं कि इक्वेशन निकालने की कोशिश कर रहे हैं क्या होता है Alternating current. उससे पहले एस एच एम नाम का एक टॉपिक होता था क्लास इलेवंथ में। अब ये मत बोलना यार सर हमने तो पढ़ा नहीं, क्या करें, कोई दिक्कत नहीं है, मैं पढ़ा रहा हूँ, जितना पढ़ा रहा हूँ उतना ही सुनो बस, क्योंकि ये इसलिए पढ़ा रहा हूँ क्योंकि इसका आगे भी काम पड़ेगा आज ही के लेक्चर में, इसलिए अभी पढ़ा दे रहा हूँ ताकि दो दो काम हो जाए हमारे एक साथ। इधर देखो एक पॉइंट है, मान लेते हैं ये पॉइंट पे फोकस करो, ये पॉइंट पी है, प्लीज ध्यान से पॉइंट पी पे फोकस करेंगे। पॉइंट पी ना सर, इस पॉइंट पी को हमें यहाँ से यहाँ पे मूव कराना है, सर्किल में मूव कराना है और कंप्लीट सर्किल का एक रिवोल्यूशन करवाना है। और ये एक हम एक मिरर बना देते हैं यहाँ पे, बेसिकली एक लाइन है जो ओरिजिन से पास कर रही है। मैं इसको मिरर क्यों कह रहा हूँ देखना, इस पॉइंट पी को ना मैं मूव कराऊंगा सर्किल में, एक सर्कुलर मोशन कराऊंगा एंगुलर वेलोसिटी ओमेगा से, कंफ्यूज नहीं करना, एक वेलोसिटी है ओमेगा उससे, ठीक है, देखते हैं क्या होगा। सर्कुलर मोशन तो हमें करवाना आता है ना सर। पॉइंट पी देखो अभी यहाँ है, थोड़ी देर बाद कभी यहाँ पहुंच जाएगा, फिर कभी यहाँ पहुंच जाएगा, कभी उसका मन करेगा यहाँ पहुंच जाएगा, कभी उसका मन करेगा यहाँ कहीं पहुंच जाएगा, कभी मन करेगा यहाँ पहुंच जाएगा, कभी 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 यहाँ, और सर लास्ट में वहीं पहुंच जाएगा। सर्कुलर मोशन करेगा। अच्छा एक काम करें क्या, इसका प्रोजेक्शन लेते हैं। प्रोजेक्शन मतलब क्या कहना चाहते हो सर? प्रोजेक्शन का मतलब जहां जहां ये पहुंचता है ना, देखते हैं कि इसकी परछाई इस शीशे में कैसे कैसे बनती है। यहाँ पहुंचेगा यहाँ बनेगी, यहाँ पहुंचेगा यहाँ बनेगी, यहाँ पहुंचेगा, मतलब अब शीशा तो है, यहाँ पहुंचेगा यहीं पर बनेगी, यहाँ पहुंचेगा यहाँ बनेगी परछाई, वहां देखो इधर, यहाँ पहुंचा परछाई यहाँ बनेगी, इसकी परछाई कहाँ बनेगी शीशे में, यहाँ बनेगी, इसकी परछाई कहाँ बनेगी, यहीं कहीं बनेगी, वापस आते समय रिटर्न आते समय इसकी परछाई कहाँ बनेगी, यहीं कहीं, इसकी परछाई यहाँ यहाँ कहीं, इसकी यहाँ कहीं, वापस लौटते समय इसकी यहीं कहीं, मतलब समझ रहे होगे आप मैं क्या कहना चाह रहा हूँ, समझ गए आप? क्या यार सर आप तो फालतू का कहने में लगे हुए, समझे समझे हम तो समझे ही नहीं कुछ। अच्छा समझ गए, देखो इधर पूरी कहानी का सिर्फ निचोड़ इतना कि ये पॉइंट जब मूव करता है सर्किल में, इस तरीके से सर्किल में मूव कर रहा है, ध्यान से देखो ये मूव कर रहा है, और उसी इंस्टेंट पर हम इस सर्किल में मूव करते हुए पॉइंट के प्रोजेक्शन यानी उसकी छाया को भी देख रहे हैं वो कहाँ मूव कर रही है। जब पहले क्वाड्रेंट में गया, क्वाड्रेंट शायद हम जानते होंगे कि क्वाड्रेंट का मतलब मैं कहना चाह रहा हूँ कि जब वो यहाँ से लेके इस पॉइंट तक गया, अब मैं इन्हें नाम देता हूँ ताकि बोलने के लिए आसानी हो, ओ ए बी सी और बस ये। अब मैं कह रहा हूं कि जब मेरा पॉइंट ओ से पॉइंट ए तक गया यानी आर्क में गया, उस समय यहां पर जो मूवमेंट हुआ उसकी शेडो में, वो उसकी शेडो के मूवमेंट को मैं बगल में दिखा रहा हूं, वो ऐसे था, वो ऐसे था, ध्यान से। अब जब वो ए से बी पर गया आर्क में, क्या आपको नहीं लगता कि उसकी शेडो ने जो मूवमेंट किया वो ऐसे किया? ध्यान से देखो, क्या आपको नहीं लगता कि बी से सी पर, प्लीज ध्यान से सुनना मेरी बात को, ध्यान से सुनना, ठीक है, ध्यान से सुनना। बी सी, बी सी पर जब वो गया, बी टू सी पर गया कर्व में, तो क्या उसकी शेडो ने, आप देखो उसकी शेडो सामने बनी होगी, इसकी शेडो यहाँ बनी होगी, इसकी शेडो यहाँ बनी, क्या आपको नहीं लगता कि वो नीचे की तरफ गया होगा? और फिर आपको क्या ये नहीं लगता कि जब वो सी से ओ पॉइंट पर वापस गया आर्क में, तो उसकी शेडो इसकी यहाँ पे, इसकी यहाँ पे, इसकी यहाँ पे, इसकी यहाँ पे, इसकी यहाँ पे शेडो बनी, क्या मैं नहीं कह सकता कि ये वापस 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 ये पॉइंट यहाँ पे गया? कौन सा ये पॉइंट, क्योंकि शेडो बनते वो वापस रिटर्न बैक कर। बहुत बढ़िया सर, समझ में आया, बिल्कुल समझ में आया। समझते हुए चलो ध्यान से, क्योंकि एक बार ट्यूनिंग हमारी बैठ गई ना, मजा आ जाएगा, बहुत मजा आ जाएगा। हो सकता है पहली बार देख रहे हो मुझे, लेकिन कोई फर्क नहीं पड़ता, पाँच दस मिनट देखो समझ में आएगा सब कुछ।
मैं ये कहना चाह रहा हूँ सर, जैसे जैसे वो सर्कुलर मोशन परफॉर्म कर रहा है, यहाँ पर एक तरह का मोशन परफॉर्म हो रहा है, इस तरह के मोशन को एसएचएम कहते हैं। एसएचएम मोशन उसे कहते हैं जब कोई पार्टिकल अपनी मीन पोजीशन के एक तरफ जाता है, फिर रिटर्न बैक करता है और फिर दूसरी तरफ उतना ही डिस्टेंस जाता है और फिर रिटर्न बैक करता है। अब देखो वही हो रखा है बगल में। आप बोले सर अभी भी समझ नहीं आया एसएचएम तो। अच्छा पेंडुलम देखा हुआ कभी घूमता हुआ? ये पेंडुलम है, इस पेंडुलम को मीन पोजीशन पे यहाँ पे ऐसे रखा था, मैं इसे खींच के ले गया एक एक्सट्रीम पोजीशन पे। जैसे मैं कहना चाह रहा हूँ ये ओ पॉइंट है, ए पॉइंट है, बी पॉइंट है, लेट से, तो ये ओ पॉइंट है, ये ए पॉइंट है एक्सट्रीम पोजीशन पे। अब ए पॉइंट पे जैसे ही मैं इसे छोड़ता हूँ, क्या आपको नहीं लगता कि ओ पॉइंट पे वापस आता है? जैसे ये ओ से ए में जाने के बाद ए से ओ में वापस आया, क्या आपको नहीं लगता फिर ये ओ में रुकता नहीं है, और ये रुकता नहीं है तो फिर ये कहीं चले जाता है, बी पॉइंट पे लेट से पहुंच जाता है, और बी पॉइंट उतना ही दूर होता है जितना ए था, जनरल ऑब्जर्वेशन। तो फिर ये बी पॉइंट पे पहुंच जाता है। बी पॉइंट के बाद वापस लौटेगा, आपको नहीं लगता कि बी से ओ पे वापस लौटेगा? लौटेगा। इसे क्या कहते हैं, टाइम पीरियड हो गया कंप्लीट उसका, इसी को कहते हैं एसएचएम परफॉर्म हो गया। तो आपको बिल्कुल समझ में आ रहा होगा कि जो एक कहानी यहाँ पर इस पॉइंट के साथ हो रही है, एसएचएम हो रही है। यानी जब पॉइंट पी रिवॉल्व कर रहा है सर्कल में, एक सर्कुलर मोशन बना रहा है, उसके शेडो उस समय एसएचएम का मोशन यानी सिंपल हार्मोनिक मोशन कर रही है। रहने दो एसएचएम किसे कहते हैं, डेफिनेशन वगैरह वो रहने दो, बिल्कुल रहने दो। आपको समझ में आ रहा है उस मोशन को एसएचएम कहते हैं जो ऐसे ऐसे करके होता है, या जो फिर ये आपको दिख रहा है अपनी मीन पोजीशन के इधर फिर वापस फिर उधर फिर वापस, इसको कहते हैं एसएचएम। बस इतना ही हो रहा है ना, दिख रहा है ना, पार्टिकल एसएचएम कर रहे हैं बस। अब इसी पर थोड़ा सा एक बार इसकी इक्वेशन निकालने की भी कोशिश कर लेते हैं। आप बोलोगे सर अल्टरनेटिंग पढ़ाने आए थे, क्या पढ़ाने लग गए, बहुत काम की चीज़ है, ध्यान से देखो। अब देखो मेरी बात सुनना, ये सर्किल में क्या हम मान सकते हैं सर कि सर्किल की अपनी एक रेडियस हो गया, रेडियस ए मान लेते हैं, फिक्स होती है ना। अच्छा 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 ठीक है सर, ये पॉइंट जो है ना, लेट से पॉइंट पी जिसकी हम बातचीत कर रहे थे, ये पॉइंट पी जो है ये किसी सर्टेन वर्टिकल डिस्टेंस वाई बना रहा होगा मान लेते हैं, और मान लेते हैं इसने कोई इनिशियल एंगल थीटा बनाया होगा। आपको नहीं लगता कि जैसे जैसे पॉइंट पी मूव करेगा थीटा बदलेगा? क्या आपको नहीं लगता कि जैसे जैसे पॉइंट पी बदलेगा वाई बदलेगा? क्या आपको नहीं लगता कि जैसे जैसे पॉइंट पी बदलेगा ए बदलेगा? नहीं सर, ए नहीं बदलेगा, बाकी सब बदलेंगे, क्योंकि ए तो क्या है, ए तो रेडियस है, पॉइंट पी कहीं भी जाए रहेगा तो सर्कमफरेंस में, और सेंटर से सर्कमफरेंस का रेडियस जो डिस्टेंस होता है वो हमेशा कांस्टेंट रहेगा, इसलिए सिर्फ इसमें वाई और थीटा बदल रहे हैं। क्या मैं इनके बीच में रिलेशन निकाल सकता हूँ कि sine theta is equal to perpendicular upon hypotenuse? क्या आप समझ सकते हैं कि y is equal to A sine theta होगा? सर बहुत बढ़िया, आपको पता है इसी को कहते हैं इक्वेशन ऑफ एसएचएम इस पार्टिकल y के बारे में। अच्छा आप बोलोगे y क्या है सर, ये y को इतना एम्फेसाइज क्यों कर रहे हैं, कौन है आखिर ये चीज़ क्या है? असल में बताऊँ क्या है, हम ना जब एसएचएम की बात कर रहे हैं तो हमारा फोकस बताऊँ किस पे, इस पार्टिकल पे नहीं है, उस पार्टिकल पे जो अंदर मूव कर रहा है, क्योंकि एसएचएम तो वही कर रहे हैं। आप सोचो, खुद ही सोचो my dear, जब ये पॉइंट वाई यहाँ पे दिखाया गया है, वो मेरा मकसद पी नहीं रहा, मेरा मकसद ये पॉइंट रहा, क्योंकि पी के ठीक सामने ये है। अब मैं कहना चाह रहा हूँ कि मेरा पॉइंट मीन पोजीशन से कहाँ पर है, वाई डिस्टेंस पर है। अब बताओ ये वाई मेरे लिए काम का है कि नहीं है, क्योंकि मैं अपनी पोजीशन को बता पा रहा हूँ ना एसएचएम में कि अभी वो वाई यहाँ है, वहाँ है, कहाँ है, उसकी पोजीशन को हम डिफाइन कर पा रहे हैं मीन पोजीशन से, तो इसलिए वाई इंपॉर्टेंट है। इसलिए हम कहते हैं कि इक्वेशन ऑफ एसएचएम है, क्योंकि एसएचएम के वाई को के लिए काम कर रही है, ए कांस्टेंट है, रेडियस हो गया, और इसी को दूसरे शब्दों में अगर हम एसएचएम की परिभाषा में कहें तो एम्पलीट्यूड हो गया। आप बोलोगे सर कैसे हैवी हैवी वर्ड यूज कर रहे हो, अभी Alternating current सिखाया नहीं और पता नहीं क्या क्या बोल रहे हो। My dear यही है जो है, ये छोटा सा जो टाइम चल रहा है ना अभी वाला, यही इंपॉर्टेंट है, आगे सब ईजी है।
ये भी इजी लग रहा होगा। एम्पलीट्यूड पता है कैसे कहते हैं? जो मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट होता है ना मीन पोजीशन से, उसे एम्पलीट्यूड कहते हैं। जैसे यहाँ पर ये रेड वाला, तो यहाँ पे आपको नहीं लगता कि ये एम्पलीट्यूड होगा पूरा जहाँ तक मैक्सिमम गया, तो बस सर वही है। आप देखो जब ये यहाँ पे एम्पलीट्यूड कितना है, इसका मतलब एम्पलीट्यूड कैपिटल ए के बराबर है। तो ये जो आपको ए दिख रहा है ना, जो कि रेडियस है सर्किल का एक तरह से, वो इस, इस बारी में एम्पलीट्यूड बन रहा है एसएचएम के मोशन में। अच्छा और क्या बता सकते हो सर? सर ये तो हो गया काम, लेकिन एक अच्छी बात मैं आपको बता सकता हूँ अगर आप बुरा ना माने तो। सर बता दो, ये जो पार्टिकल मूव नहीं कर रहा, पार्टिकल अपने आप पहुँच जा रहा है क्या? वेलोसिटी वगैरह होगी तभी तो जा रहा है ना। अब सर सर्किल में हम बात करते हैं ना तो हम एंगुलर वेलोसिटी की बात करते हैं, जैसे ओमेगा कह रहे हैं। और आप बताओ वेलोसिटी क्या होती है? डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम ना। तो एंगुलर वेलोसिटी क्या होगी? Angular displacement upon time. Angular displacement कितना हुआ? आप खुद सोचो कि मान लेते हैं स्टार्टिंग में यहाँ पर था, यहाँ से ये पॉइंट पी पे पहुँच गया ओ पॉइंट से, तो एंगुलर डिस्प्लेसमेंट कितना हुआ? थीटा का। टाइम कितना लिया? मान लेते हैं इसने टी टाइम लिया। कैसे? अगर t is equal to zero का टाइम ये था और t is equal to T time पे हमने ऑब्जर्व किया, तो टाइम डिफरेंस कितना है? टी माइनस जीरो यानी टी का। तो आपको समझ में आ गया ये अगर हम इसको यहाँ पर डालें तो हम कह सकते हैं कि साइन थीटा के प्लेस पे हो गया ओमेगा टी। और कई बार आपने इसको ऐसे देखा होगा, इससे फायदा हो जाता है कि अब हम इन टर्म्स ऑफ टी बात कर सकते हैं कि t is equal to one second पर पार्टिकल कहाँ है, t is equal to two second पे पार्टिकल कहाँ पे, ओमेगा गिवन होगा तो आप खुद सोचो क्या हमें वाई निकल मिल नहीं जाएगा। तो हमने पूरी तरीके से इस H M, S H M को डिफाइन कर दिया ना। हमने पार्टिकल जो कि यहाँ पे मूव कर रहा है, एस एच एम परफॉर्म कर रहा है, क्या हमने इसको डिफाइन कर दिया? इसकी पोजीशन हम हर सेकंड में निकाल सकते हैं क्योंकि हमने टाइम के टर्म्स में आंसर निकाल दिया। आप बोलोगे सर और थोड़ा मजा आ जाए कुछ और बोल दो, तो मैंने बोला रुक जाओ, बोलता हूँ अभी रुक जाओ। देखो इधर उसी टाइम को जनरल कर दे उस केस को, थोड़ा जनरल। जनरल कैसे करेंगे सर? सर जनरल ऐसे करेंगे ना कि हो सकता है कि जब हमने ऑब्जर्व किया हो वो particle t is equal to zero पे यहाँ पे ना हो बल्कि यहाँ पर हो। मेरी बात सुनो, क्योंकि ना वो एक पर्टिकुलर केस है कि t is equal to zero पे वहाँ पे बैठा हुआ, यानी एंगल जीरो पे। नहीं सर जरूरी नहीं है एंगल जीरो पे, क्या पता t is equal to zero पे यहाँ पे मौजूद हो। अच्छा कैसे दिखता होगा देखते हैं। मान लेते हैं जब वो पॉइंट पी यहाँ पर था तो ये t is equal to zero की घटना, यानी इनिशियली जब हमने उसे देखा t is equal to zero second पे हमें यहाँ देखा। ध्यान से सुनेंगे यार, जल्दी बोल रहा क्या मैं? सर हम तो ऑलरेडी दो की स्पीड में सुन रहे थे। अच्छा ऐसा है, ठीक है। देखो देख रहे हो ऐसे कैसे कैसे होता है, खुद ही दोनों तरफ से टू वे कम्युनिकेशन करना पड़ता है। अच्छा ये पॉइंट ना क्यू पॉइंट पर पहुँच गया मान लेते हैं टी सेकंड बाद, तो आप समझ सकते हो कि इसने लिया। अब खुद बताओ इस समय का लिया गया जो एंगल है वो कितना है, थीटा मान लेते हैं फिर से। अब ना ध्यान से देखो, जब हम कहेंगे कि at P is equal to zero पर इसकी पोजीशन को हम डिफाइन करना चाहते हैं, तो at P is equal to zero पे आपको बहुत क्लैरिटी होनी चाहिए कि कोई एंगल बना रहा है, let's say I am calling it like phi, इस फाई को एक नाम देंगे इनिशियल फेज, क्योंकि एंगल को हम फेज कह रहे हैं। तो आपको नहीं लगता जब मैं इनिशियल फेज कह रहा हूँ तो मैं कहना चाह रहा हूँ कि इसका इनिशियल एंगल क्या है। इस पर्टिकुलर केस में जब हम कहेंगे तो t is equal to zero पे क्योंकि वो यू है तो हम कहेंगे कि वो जीरो डिग्री पर, यानी इनिशियल फेज उस समय जीरो है। लेकिन ये एक जनरल केस हुआ, इस समय हम कह सकते हैं कि उसके पास कुछ इनिशियल फेज है जिसकी वैल्यू फाई है, यानी जब हमने ऑब्जर्व किया पार्टिकल ऑलरेडी फाई एंगल पे था।
ठीक है, तो अब आप ऐसा तो नहीं कह कहोगे ना कि इस पार्टिकल ने टी टाइम पर डिस्प्लेसमेंट थीटा प्लस फाई किया, नहीं सर, क्योंकि इस बारे में डिस्प्लेसमेंट कहाँ से कहाँ तक है, सिर्फ पी पॉइंट से क्यू पॉइंट तक हुआ और इस बीच में एंगुलर डिस्प्लेसमेंट सिर्फ थीटा अगेन है। तो आपको शायद मेरी बातें समझ में आएंगी। इस बार की इक्वेशन हमारी बन जाएगी y is equal to A sine omega t बनी थी ना पिछली बार, ये बनेगी ओमेगा टी प्लस फाइव। कोई डाउट नहीं है, बिल्कुल डाउट नहीं है, बिल्कुल भी डाउट नहीं है, क्योंकि ये इस बारी का total angle over overall angle हो गया, क्योंकि आप समझ पा रहे हैं मेरी बात को, बिल्कुल समझ पा रहे हैं, क्योंकि ये थीटा कौन हो गया सर, अगेन थीटा कुछ नहीं हुआ, ओमेगा टी हो गया, ओमेगा टी प्लस फाइव हो गया और ये टोटल एंगल हो गया। अब इसको मैं थोड़ा समझा देता हूँ, खुद सोचो कि अगर मैं कह रहा हूँ कि initial time t is equal to zero पे फेज जीरो है, तो ये फाइव फाइव हट जाएगा, वो वापस पिछले वाली इक्वेशन आ जाएगी। मैं पूरी कहानी में सिर्फ एक काम कहना चाह रहा हूँ, अगर आपको आप कुछ नहीं समझे तो इतना समझ जाओ कि जब भी कोई ये चीज़ लिख रहा है ना, तो इसमें ओमेगा टी के साथ जो एक्स्ट्रा चीज़ ऐड हो रही है वो सिर्फ क्या बताने का काम कर रही होगी, वो सिर्फ ये बताने का काम कर रही है कि at t is equal to zero पर पार्टिकल का फेज कितना था, पार्टिकल का फेज कितना था। तो हम कह सकते हैं कि पार्टिकल का initial phase t is equal to zero को हम इनिशियल कह सकते हैं, इनिशियल फेज फाई है। यहाँ पे आपको कुछ दिखाई दे रहा है ए साइन ओमेगा टी, ये कैसा, ये क्या चीज़ लिखी हुई, ये लिखा हुआ है sir y is equal to A sine of omega t plus कुछ नहीं है मतलब जीरो है, तो इसका मतलब इनिशियल फेज कितना जीरो है, यानी इनिशियली ये ऐसे रखी हुई है, हॉरिजॉन्टल के ही अलोंग है। पॉइंट पी कहाँ पर समझ में आया, ठीक है, अभी समझ में आया। अब आप बोलोगे सर बहुत हो गया, अब थोड़ा alternating current भी पढ़ लें जरा, उसी के लिए आए थे हम। अब सुनो, वही कहानी सेम यहाँ रिपीट कर दो, वही कहानी सेम टू सेम रिपीट कर दो। Alternating current है क्या, स्टार्ट वहां से करेंगे। देखो अभी तक जिस करंट को हमने स्टडी किया उसे कहते हैं डीसी करंट। डीसी करंट मतलब डायरेक्ट करंट। डायरेक्ट करंट का मतलब होता है सर अगर ये टाइम है, सेकंड में चला, चला दो, मान लिया टाइम चल रहा है ऐसे करके। अब एक करंट है जो करंट इस तरीके से मूव कर रहा है, यानी कि हम कहेंगे कि I is equal to constant, आपको नजर आ रहा होगा, क्योंकि I की जो वैल्यू, लेट से I की वैल्यू I है, यहाँ पर है, I की एक्सिस है, यानी करंट की एक्सिस है ये वाली, और यहाँ पे कुछ सर्टेन वैल्यू रखता है, I ही कह ले रहा हूँ इसे एक बारी के लिए। तो क्या आपको नहीं लगता कि t is equal to one second पे देखो, टू पे देखो, थ्री पे देखो, हमें हमेशा I की वैल्यू I, I ही दिख रही है, यानी I हमेशा बदल कभी भी नहीं रहा। आप बोलो सर अभी ना समझ सा नहीं आ रहा आपकी बात हमें कुछ। मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि अगर ऐसा होता कि हम टाइम के साथ देखते और हमारा करंट ऐसे ऐसे कुछ हो रहा होता, यानी ये आई की एक्सेस होती तो कभी करंट ये वैल्यू देता, कभी करंट बढ़ जाता, कभी बढ़ जाता, कभी घट जाता, कभी बढ़ जाता, ऐसा कुछ होता, हम कहते करंट बदल रहा है समय के साथ। लेकिन ये करंट ऐसा है जो समय के साथ नहीं बदल रहा, यानी हम कह सकते हैं समय के साथ कांस्टेंट है, उसे कहते हैं डीसी करंट, या डीसी कहते हैं उसे, डीसी यानी कि डायरेक्ट करंट। ये डीसी करंट का एग्जाम्पल है। डीसी करंट कितना अजीब सा लग रहा है ना बोलने में, डीसी भी फिर करंट भी, डायरेक्ट करंट है वो, समझ रहे हो? ठीक है सर समझ गए। तो ना वही अब क्या होता है, हम ऐसे करंट पे चर्चा करना चाह रहे हैं जो अपना फेज अपने अपनी पोलैरिटी को भी बदलता है समय के साथ और अपने मैग्नीट्यूड को भी बदलता है। यानी अभी मैं दिखाऊंगा बना के कि कैसा दिखता होगा वो, ठीक है, अभी देखते हैं बना के। फिलहाल इधर आ जाओ, मान लेते हैं समझाने के लिए, समझाने के लिए फिर से वही सारा सिनेरियो हम चला रहे हैं यहाँ पर। मान लेते हैं कि इस बारी में ना ये चीज़ आई नॉट कह, कह देता हूँ मैं इसे, और किसी भी टाइम में जो लिया गया जो मेरा करंट होगा उसे मैं जनरली आई कह रहा हूँ इस बारे में, और फिर पिछली बार की तरह ये एंगल थीटा हो जाएगा। जस्ट एक पिछली बार की तरह कर, करो काम, sine theta is equal to perpendicular upon hypotenuse होगा, आई इज इक्वल टू कितना हो जाएगा, आई नॉट साइन थीटा हो जाएगा। अगर आप पिछली बार की तरह थीटा को ओमेगा टी वगैरह से रिप्लेस करते हो जैसे मैंने दिखाया था, I is equal to I naught sine omega t type का ये कुछ बन जाएगा। और अगर इनिशियली हम कह दें कि किसी फेस पे है तो फिर उस समय हम कह देंगे कि I is equal to I naught sine of omega. मैं ज़्यादा नहीं बोल रहा क्योंकि सारी बातें मैं पीछे बोल चुका हूँ, सिर्फ कॉपी पेस्ट चल रहा है। अगर मैं ऐसा लिखता हूँ तो ये एक मोर जनरल केस है, ये बताना चाह रहा है कि इनिशियली जब हमने ऑब्जर्व किया करंट को तो वो ऑलरेडी किसी फेस पे था, फाई पर था, ठीक है। अब हम देखते हैं कि हम क्या क्या कहना चाह रहे हैं। अब आपको समझ में आएगा कि था क्या। देखो सबसे पहली बात, क्या आपको अगर मैं बोलूं कि इस आई का ग्राफ बनाना है, क्या आप बना सकते हो? देखो सर इधर देखना, ध्यान से देखना प्लीज, ध्यान से देखेंगे। ये आई है यहाँ पर ऐसे करके बना हुआ, और ये यहाँ पर टाइम है ऐसे करके बना हुआ। आई नॉट तो एक कांस्टेंट है, इसकी कोई जरूरत नहीं है। बाकी क्या है, साइन थीटा के तो ग्राफ है। साइन थीटा का ग्राफ क्या हम जानते हैं? नहीं जानते तो अब इसको इधर देखो ऐसे बनता है। ज़्यादा मैं डिटेल नहीं बोलूँगा इसकी, इतना ही बोल सकता हूँ साइन के बारे में कि ये प्लस वन ऊपर पे बनाता है और माइनस वन नीचे पे बनाता है, क्योंकि अगर इसके बारे में ज़्यादा बोलूँगा मेन टॉपिक से भटक जाएंगे। लेकिन शायद आप शायद जानते होंगे आप कि साइन का ग्राफ ये होता है, ठीक है। यानी साइन का ग्राफ अगर मैं थोड़ा बताने की कोशिश करूँ आपको ताकि थोड़ा क्लियरिटी हो जाए, ये 90 डिग्री का पॉइंट है, आप नोट कर लो, ये 180 डिग्री का पॉइंट है। ये यार मुझे ना मन, मन नहीं मानता यार, पता नहीं क्यों बिना बताए, अजीब सा हूँ यार मैं भी। 270 और ये 360 बताना पड़ेगा सब कुछ, क्या यार। देखो इधर देखो साइन में क्या होता है, साइन में क्या होता है ना, ये जीरो डिग्री होता है किसी भी ट्रिग्नोमेट्री में, ये 90 डिग्री बोलते हैं क्योंकि आपने 90 डिग्री ट्रेवल किया, फिर एक और 90 आया तो कितना हो जाना चाहिए 180, फिर एक और 90 जोड़ोगे तो कितना हो जाना चाहिए 270, फिर एक और 90 जोड़ा तो कितना हो जाना चाहिए 360। अब मेरी बात बहुत कान खोल के बिल्कुल ध्यान से सुनो, देखो मेरी बात सुनो, जो वैल्यू किसी भी ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो की जीरो पे होती है ऑब्वियसली वही 360 पे होती होगी। मैं क्या कहना चाह रहा हूँ, मैं कहना चाह रहा हूँ जो, जो सर साइन जीरो पे होती होगी वही साइन 360 पे भी होती होगी, या फिर कॉस जीरो पे कॉस 360 पे, यानी किसी भी ट्रिग्नोमेट्रिक। तो जैसे साइन जीरो जीरो होता है तो साइन 360 भी जीरो ही होता है। फिर इसका मतलब इसके ठीक सामने, जीरो के ठीक सामने वही वैल्यू होती है विद ऑपोजिट साइन। मैं कहना चाह रहा हूँ कि साइन जीरो की जो वैल्यू होती होगी और साइन 180 की जो वैल्यू होती होगी वो दोनों एक दूसरे के ऑपोजिट होती हैं, सेम होती है लेकिन नेगेटिव के साइन के साथ। क्योंकि साइन जीरो तो जीरो होता है तो जीरो का नेगेटिव जीरो ही होगा, फर्क नहीं पड़ेगा इस बार, लेकिन यहाँ फर्क पड़ जाएगा। अगर मैं कहता हूँ कॉस जीरो की वैल्यू कितनी होती है वन, तो सर कॉस 180 की कितनी होती होगी, कॉस 180 की ना माइनस का वन होती होगी। ये समझने वाली बात हो गई, क्योंकि जो यहाँ होती है उसके ठीक सामने। सिमिलरली अगर साइन 91 होता है तो साइन 270 कितना होगा, माइनस का वन, जो उसके ठीक सामने वो।
समझ में आए। तो आप समझो कि साइन 90 अगर वन था तो क्यों साइन 270 माइनस वन आप समझ में आ रहा है। साइन 180 जीरो क्यों हुआ? क्योंकि सर साइन 180 साइन जीरो के सामने था इसलिए जीरो वैल्यू दे रहा है। और साइन 360 जीरो क्यों हुआ? अब आपको समझ में आ गई होगी शायद बात, इसीलिए मेरा मन मानता नहीं है, लेकिन जो भी है करवा अच्छे काम देता है, शायद अच्छा काम हो गया। साइन का ग्राफ आ गया, बहुत बार यूज होगा। अब आपको समझ में आ रहा होगा क्या कहानी बनी। आपको एक बात बोलूँ सर, आप खुद सोचो कि जब आपका ये साइन वाला ये अपना मैक्सिमम आंसर दे रहा है, नहीं वन दे रहा है, तो उसमें आई कितना होगा? आई नॉट के बराबर होगा कि वन के बराबर? आई नॉट के ना सर, वन के बराबर क्यों होगा? वन तो इसने अपनी मैक्सिमम वैल्यू दी, लेकिन आई कितना है? आई नॉट इंटू वन, यानी कि जो मैंने अभी वन लिख रखा है यहाँ पे, it should be what? It should be I naught. मेरी बात समझ पा रहे हो? मेरी बात समझ पा रहे हो आप? ये आई नॉट लिखना चाहिए मुझे यहाँ पे, क्योंकि वो मैक्सिमम वैल्यू दे रहा है। मैक्सिमम वैल्यू कब आएगी? जब साइन अपनी मैक्सिमम वैल्यू देगा। और सिमिलरली यहाँ पे मिनिमम वैल्यू कहो या जो भी कहो, ये आई, आई नॉट, क्योंकि साइन 270 पे माइनस वन जैसी वैल्यू होगी तो ये टोटल माइनस का आई नॉट हो जाएगा, इसलिए साइन 270 पे माइनस आई नॉट वैल्यू दे रहा है। बहुत क्लैरिटी, बहुत ज़्यादा क्लैरिटी है। तो सर ये जो आपको ग्राफ वगैरह दिखाई दे रहा है ना, जो मैंने यहाँ पे बनाया, ड्रॉ किया, ये कुछ ऐसा टाइप का दिखा, यानी कि ये वहाँ क्या बनाया यार, इतना अच्छा ग्राफ पीछे बना तो रखा, वापस क्यों बना रहा मैं? इधर देखो, समझ में आ गया इस कहानी में। तो अब हमें क्या समझ में आ गया कि सर ये जो आपको ग्राफ दिख रहा है ना, साइनासोडल कर्व, यही है साइन, यही है एसी करंट, इसी को कहते हैं alternating current. क्यों कहते होंगे sir alternating current? Alternating current प्रत्यावर्ती धारा हिंदी में कहते हैं इसे, यानी ऐसी धारा है, ये ऐसा करंट है जो अपने मैग्नीट्यूड को बदल रहा है। सर झूठ बोल रहे यार आप, कहाँ बदल रहा? नहीं बदल रहा। अच्छा इधर देखो जरा, ये क्या है, ये देखो ध्यान से देखो, क्या आपको नहीं लग रहा कि जब मैं आगे को बढ़ रहा हूँ, क्योंकि टाइम की एक्सेस समझो, इसे, इसे टाइम की एक्सेस समझो। आप बोलोगे कैसे समझे सर टाइम की एक्सेस? My dear time ही की एक्सेस है वो, क्योंकि यहाँ, यहाँ खुद देखो थीटा किसका एंगल है, टाइम का एंगल है कि नहीं है? हाँ, टाइम की एक्सेस मान सकते हो हम, इसलिए टी इज इक्वल टू, आप देखो टाइम बढ़ने के साथ साथ आपका करंट बोला मैं तो चला चल रहा ही यूं ही चला, बढ़ रहा। फिर उसके बाद जैसे हम आगे बढ़े, कितनी हसीन है दुनिया, घट रहा। क्या मैं सारे गामा सिखा रहा आपको जो ऊपर चढ़ा रहा बढ़ा रहा? ठीक है, तो कुल मिला के आपको समझ में आ गया होगा कि करंट कभी बढ़ रहा कभी घट रहा और फिर नीचे, इतना तो समझ में आया सर। इतना ही नहीं, अभी आगे तो सुनो, अभी क्या है, मेले अकेले सारे दुनिया के झमेले, अब नीचे को चले गया। अभी तक तो चलो यार भैया चलो बढ़ रहा था या घट रहा था जो भी था, लेकिन प्लस डायरेक्शन में ही था। अभी तक जो भी था ये प्लस डायरेक्शन में ही था। अरे अब क्या हो गया भाई, अब, अब बढ़ तो रहा लेकिन नेगेटिव डायरेक्शन में, अब घट तो रहा, अब घट तो रहा लेकिन नेगेटिव डायरेक्शन में। इसका मतलब सर पोलैरिटी भी बदल रहा है। यानी क्या कहना चाहते हो सर? मैं कहना ही चाहता हूँ कि ये बड़ा उटपटांग सा करंट है, ये बहुत उटपटांग सा करंट है, क्योंकि डीसी को जब हम पढ़ते थे ना वो ऐसे था कि प्लस डायरेक्शन से चलता था आई और ऐसे करके आता था। ये बताऊँ कैसा है, ये अभी ना, अभी को ना ऐसे चलेगा, ऐसे चलेगा, आगे जाके पता नहीं इसको क्या होता है, एकदम से अपनी पोलैरिटी बदल देता है, अपनी डायरेक्शन बदल देता है। यानी करंट अभी तो यूं जा रहा था यूं, अब पता नहीं क्या होता है, फिर अचानक से यूं जाने लग जाता है, ये चलता है इसका। तो यूं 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 करता रहता है, बस यही चलता रहता है इसका, यूं बनाता रहता है बस। समझ में आ गई आपको बात? तो दो काम कर रहा है। Alternating current किसे कहेंगे? सिर्फ वो करंट नहीं जो मैग्नीट्यूड बदल रहा है, वो नहीं कहते अल्टरनेटिंग। हाँ, अल्टरनेटिंग में दो काम होने चाहिए, फेज भी बदलना चाहिए। फेज मतलब एक बार प्लस डायरेक्शन में, एक बार माइनस डायरेक्शन में। अब यही तो अब बताओ यही तो काम किसका था, एस एच एम का नहीं था? अभी थोड़ी देर पहले देख रहे थे हम क्या कि एक बार प्लस डायरेक्शन में जा रहा है, एक बार फिर वापस लौट के नीचे जा रहा है नेगेटिव डायरेक्शन। नीचे मतलब समझ रहे हो मीन पोजीशन के ऑपोजिट डायरेक्शन में, क्योंकि आप इसलिए बताई मैंने कहानी, लगे तो लगे टाइम यार, आज आज फिजिक्स के जो दीवाने हैं, जो थोड़े लवर हैं, वही यहाँ पे रहेंगे आज, ठीक है, आराम से रहेंगे। तो कुल मिला के मैं क्या कहना चाह रहा हूँ, अभी हमने जो ये पीछे की बातें पढ़ी, क्या आपको नहीं लग रहा कि एस एच एम जैसी घटनाएं हो रही है, ग्राफ में भी हर जगह वही बात हो रही है? क्योंकि क्या हो रहा था, मीन पोजीशन से इधर गए प्लस डायरेक्शन, वापस आए मीन पोजीशन में जीरो, फिर वापस गए निगेटिव डायरेक्शन, फिर वापस आए जीरो, फिर यहाँ गए, ये हो रहा था ना। अब इधर देखो, क्या आपको नहीं लगता कि इस ग्राफ में भी ये घटनाएं हो रही है? देखो देखो सबसे पहले क्या हुआ, सबसे पहले क्या क्या गया, ऊपर पहुंचा टॉप पोजीशन में, ऊपर पहुंच गया, फिर उसके बाद ऊपर से फिर नीचे गिर गया, वापस आ गया मीन पोजीशन पे, फिर मीन पोजीशन पे आया तो उसके अपोजिट डायरेक्शन में गया टॉप पे, हाँ अपोजिट, अपोजिट पोजीशन में गया टॉप एम्पलीट्यूड तक, और उसके बाद फिर से वापस नीचे आ गया। वही घटना हो रही है एग्जैक्ट एस एच एम हो रहा है। इसीलिए एस एच एम की इक्वेशन और इसकी इक्वेशन रिजेंबल कर रही है और आपने देख लिया सब कुछ, अब मैं कुछ नहीं बोल रहा। अब यार बहुत अच्छी कहानी आपको समझ में आ गई my dear, कि आपको समझ में आ गया कि alternating current किसे कहते हैं। आधा घंटा लग गया होगा मैं बताते हुए, लेकिन ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, इसे बताया तक नहीं जाता कई बार, तो मैंने ये भी देखा हुआ, ठीक है। लेकिन हमें ऐसा नहीं करना, हमें बहुत अच्छे से समझ के चलना, तभी हमारा काम हो पाएगा बहुत अच्छे से, ठीक है। हमें एक समझ में आ गई बात कि I is equal to I naught sine omega T क्या होता है, ठीक है। अच्छा my dear, अगर कल को ना कोई बोल दे कि आई नॉट, ये तो आपने पढ़ लिया, कल को कोई बोल दे कि I is equal to I naught sine omega T plus phi, आप उस पर नाराज तो नहीं होगे कि भैया क्या बोलने लग गया अचानक से, ऐसी ऐसी बात है अजीब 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 गरीब सी। नहीं सर, हम समझ गए, हम सर समझ गए कि इनिशियली वो बोलना चाह रहे हैं कि जब हमने ऑब्जर्व किया तो जो करंट वो था उसका इनिशियल फेज कुछ था, वो किसी इनिशियल फेज लेट से फाइव पर था, ऑलरेडी था। समझ रहे हो आप बात को, ठीक है। क्योंकि देखो मैं इसको आपको ऐसे समझा सकता हूँ कि इसमें क्या हुआ, जैसे आपने ऑब्जर्व किया ना, खुद सोचो, जैसे आपने ऑब्जर्व किया, इसका मतलब क्या हुआ मैं आपको बता देता हूँ। देखो ये ऊपर वाला ग्राफ जो है वो बोलना चाह रहा है कि आपने जब भी किसी उसको देखा टी is equal to zero पे आपको करंट जीरो ही दिखाई दिया इस तरह के। लेकिन क्या जरूरी है कि जब आप टी is equal to zero पे ऑब्जर्वेशन करो तो ऐसा ही हो? क्योंकि हो सकता है आपका ऑब्जर्वेशन आपने जब किया टी is equal to zero पे तो आपने यहाँ से चालू किया देखना, तो उस समय क्या आप कहोगे मेरा करंट जीरो है? नहीं कहोगे ना सर, तो बस वही बात हो गई। तो इतनी सी बात है, ठीक है। एक तो चलो आपको समझ में आ गई बात, बहुत अच्छा। अच्छा, एक तो होता है करंट, एक होता है वोल्टेज। वोल्टेज को हम यहाँ E M F, E M F कह रहे हैं बहुत देर से, इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स कहते हैं। इसके पहले चैप्टर में हमने डिफाइन किया, उसे कहते हैं electromotive force is a kind of potential difference जो होता है वही होता है। अब आप मुझे बताओ, वैसे तो आपने ओम्स लॉ वगैरह पढ़ा हुआ, I is equal to क्या होता है, वी अपॉन are होता है, सिंपल। यहाँ पे अगर मैं ई बाई are बोलूंगा तो एक ही बात है, क्योंकि वोल्टेज को यहाँ फैशन है ई बोलने का, ई मतलब इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स बोलने का, दोनों एक ही चीज़ है, कोई टेंशन नहीं आना। तो वी ई एक ही बात है, ठीक है। ई बोल दूंगा कभी वी बोल दूंगा तो कोई कंफ्यूज नहीं करेगा। तो इतना समझ में आ गया, ठीक है sir. I is equal to E R. तो ना अगर आप यहाँ पे लिखो कि I is equal to कितना हो गया ई बाई are, तो उस हिसाब से I naught is equal to कितना होगा ई not by are, और sine omega T plus phi, simple simple सा अगर मैं करूँ तो इस तरीके से ना हमारे पास ये जो रिलेशन बना ई ओ सॉरी, हाँ, मैंने, मैंने, मैं, I am, I am really sorry, I am really sorry. मैं कुल, कुल मिला के मैं इतना काम करना चाह रहा था कि आई को आई रहने देना चाह रहा था, बस आर से डिवाइड कर रहा था दोनों तरफ। एक नंबर से डिवाइड करने में फ़र्क पड़ जाएगा? नहीं पड़ेगा। लेकिन सर आई बाई are को ना हम कुछ स्पेशली एक, अ, नाम दे सकते हैं क्या? नहीं, इसको अभी नहीं छेड़ लेते, इसके साथ अभी छेड़ लेते नहीं है यार, ये खाली डरा रहा फालतू का, इसको देख के डर लग गया मुझे, इसको हटा देते हैं, ठीक है। अब इधर देखो, मेरी बात सुनो प्लीज़, ये आई नॉट क्या है, इसको हम एक स्पेशल नाम देंगे क्या, peak value, peak value of current, peak value of current. आपसे कोई दिक्कत में तो नहीं आएगा कि पीक वैल्यू ऑफ करंट का क्या मतलब है sir, peak value of current. अब जैसे ना आपने करंट निकाला, ऐसे ही करके वोल्टेज भी अपने आप को क्या करेगा, ऐसे ही चेंज करेगा अल्टरनेटिवली, और साइनसोइडल कर्व रखेगा। उसकी इक्वेशन भी कुछ इस तरह की होगी, E is equal to E naught sine omega T, बस इस तरह की होगी। अभी ना ये फर्क हो सकता है कि करंट आपका डिफरेंट फेज में हो इनिशियली और वोल्टेज आपका डिफरेंट फेज में हो इनिशियली, आप लेकिन इन जनरल अभी के लिए समझो कि इक्वेशन 1 और 2 रिप्रेजेंट कर रहे हैं रिस्पेक्टिवली करंट को और ईएमएफ को। पहला तो समझ में आ गई इक्वेशन 1 आपको, इक्वेशन 2 भी उसी मेथड से सेम टू सेम निकलेगी, बस आई के प्लेस पे ई और ई नॉट इन पे डिस्कशन करना होता है, ठीक है। तो आई नॉट जब हम कह रहे हैं तो इसका मतलब हम कह रहे हैं पीक वैल्यू के लिए, जब हम ई नॉट कह रहे हैं तो हम इसका मतलब कह रहे हैं पीक ईएमएफ की वैल्यू के लिए। यही बात को एक शॉर्ट वे में मैंने आपके लिए लिख दिया ताकि क्रिस्प वे में आपके लिए लिख दिया ताकि आप पढ़ लो। आप बहुत आराम से देख लो कि ये जो आपको फेजर डायग्राम वगैरह दिखाई दे रहे होंगे, इसमें E is equal to E naught sine omega T, एक तो ई को और आई को दोनों को एक ही साथ दिखाने की कोशिश कर रहे हैं वो यहाँ पर एक ग्राफ है अल्टरनेटिंग ईएमएफ में। एसी का करंट का जो सिंबल होता है वो ऐसा होता है, एक एस टाइप का हम बनाते हैं, और बाकी सारी बातें मैंने आपके सामने लिख दी। कुछ छोटी-छोटी बातें जो इस डायग्राम में मुझे भी दिखी पीछे बोलने लायक वो मैं बोल देता हूँ। इस आई को क्या बोलेंगे, इंस्टेंटेनियस करंट। क्यों सर? क्योंकि यह हर इंस्टेंट पर, हर टी पर आपको वैल्यू देगा। यानी आप जैसे कि देख पा रहे होंगे इस ग्राफ में कभी आई छोटा है, कभी बड़ा है, कभी बड़ा है, कभी बहुत बड़ा है, कभी फिर छोटा, कभी कुछ। ये क्या है, इंस्टेंटेनियस वैल्यू ऑफ आई। तो हर टाइम इंस्टेंट के लिए अलग-अलग आई की वैल्यूज आ रही हैं, वो है। एक तो ये बात हो गई, आई नॉट क्या हो गई, पीक वैल्यू हो गई। अच्छा, और एक चीज़ मुझे और उसमें दिख रही थी अभी बोलने लायक, वो मैं, अच्छा हाँ देखो इन्होंने जो ग्राफ बनाया इसी ग्राफ में चर्चा कर लेते हैं आपको, ओह, इसी ग्राफ में चर्चा कर लेते हैं। आपको दिख रहा होगा कि ग्रीन कलर वाले को उन्होंने I is equal to I naught sine omega T कहा, E is equal to E naught sine omega T कहा। इन्होंने सिचुएशन को ईजी बनाया हुआ है, इन्होंने ये मान के चल रखे हैं कि स्टार्टिंग में दोनों को हमने जीरो से ही चालू करवाया। अब देखो ई नॉट और आई नॉट के बारे में कोई कंडीशन तो नहीं दे रही कि ना कौन बड़ा कौन छोटा या कौन बराबर, तो ये ऐसा मान के चल रही है कि हमारा ई नॉट बड़ा, तो आप खुद सोचो ई नॉट बड़ा तो दोनों के दोनों सेम फेज में है। कैसे पता चल रहा है? जब इसका पीक आ रहा है उसका भी पीक आ रहा है, जब इसका जीरो आ रहा है डेड आ रहा है उसका भी डेड, जब वो निगेटिव डायरेक्शन में पीक दे रहा है वो भी दे रहा है, तो इसको कहते हैं सेम फेज में होना। आप मेरी बात समझ पा रहे हो? दोनों के दोनों सेम तरीके से, सेम तरीके से बढ़ रहे हैं और सेम तरीके से घट रहे हैं, लेकिन सेम तरीके से अपने पीक को अटेंड कर, कर रहे हैं यहीं तक, फिर ये दोनों के दोनों नीचे ऐसे करके सेम आ रहे हैं। इसका मतलब ये नहीं है कि दोनों का पीक एक जैसा है, आपको दिख रहा होगा दोनों का पीक अलग अलग है, लेकिन एक ही टाइम में गेन कर रहे हैं और एक ही टाइम में लॉस कर रहे हैं, इतनी सी बात है। इसलिए इन्होंने इसमें डिफरेंस दिखा रखा है क्योंकि हाईएस्ट जो पीक वैल्यू दिख रही है वो ई नॉट को और ग्रीन वाले में आई नॉट को रिप्रेजेंट कर रही है। शायद समझ में आ गया होगा, ठीक है। अच्छा, जो चीज़ हमने साइन के लिए की वो एग्जैक्टली कॉस पे भी लागू हो सकती है। साइनसोइडल कर्व साइन और कॉस दोनों में सेम काम करता है। यहाँ पर इन्होंने कुछ नहीं किया, साइन की जगह कॉस का ग्राफ बना दिया। अभी आगे पे डिस्कस करूंगा मैं अगर जरूरत पड़ेगी तो इसकी, लेकिन फिलहाल जो मेन फंडा था मेरे हिसाब से मैंने समझा दिया। अब इधर आ जाओ, अब पूरी कहानी में बताऊँ क्या समझ में आया आपको कि I is equal to I naught sine omega t होता है, बस इतना ही समझ में आया, चलेगा। आधा घंटा लगाया हमने, चलेगा, इतना बहुत है। अब आ जाओ सर एक बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक पढ़ने के लिए, मजा नहीं आ गया ना सर, नाम बदल देना मेरा। I is equal to कितना होता है, आज मेरा ही बदलना आप, और दिन आपका बदलवाता था ना मैं, आज नहीं आएगा समझ, मेरा ही बदलना। देखो I average निकालना है सर, I average निकालना चाहते हो। अब हम जितनी चर्चाएं करेंगे my dear I पे, वो सारी alternating current की होगी। अब जब कोई कह रहा है कि I average कितना होता है तो ये समझने वाली बात है। इधर देखो, अब हमारे लिए हमेशा आई कैसा बनेगा, ऐसा। इसमें हमें क्लैरिटी होनी चाहिए कि ये टाइम की एक्सेस है और ये हमारी आई की एक्सेस है, यानी करंट की एक्सेस है। गॉट it? Current की या फिर हम कभी ईएमएफ की, जो भी हमें रेलेवेंसी लगेगी जिसकी, वो लेंगे। ये किसकी वैल्यू को शो कर रहा होगा सर, ये आई नॉट यानी कि पीक वैल्यू को रिप्रेजेंट कर रहा है, ठीक है। अच्छा, ये टाइम है ना सर, तो टाइम का ये कंप्लीट टाइम पीरियड है। अगर ये कंप्लीट टाइम पीरियड और चार हिस्सों में बटा है तो जरूर ये टी बाई फोर सेकेंड रहा होगा, ये टू टी बाई फोर जिसे हम T by T by two कह सकते हैं, और ये थ्री टी बाई फोर का समय रहा होगा, और ये फोर टी बाई फोर जिसे हम कंप्लीट टाइम टी कह सकते हैं वो रहा होगा। शायद आप मेरी बातचीतों को समझ पा रहे होंगे, यानी ये हर एक चौथाई एक चौथाई सेकंड में ली गई घटनाएं हैं, अगर हम एक सेकंड मानते हैं टोटल टाइम को तो, है ना, T by four T by four में हुई घटना है। अच्छा, मैं पढ़ा क्या रहा था, अच्छा मैं पढ़ा रहा था सर एवरेज करंट को, कि I average कहते किसे हैं। देखो कितने ब्यूटीफुली लोगों ने डिफाइन किया है। यानी अब उन्होंने कहा कि यार एवरेज कैसे निकाले इस alternating current का, क्योंकि बदल रहा है ना बार बार, तो उसका एवरेज निकालना होगा। जैसे आपके नंबर आते हैं पांच सब्जेक्ट में, किसी में अस्सी, किसी में नब्बे, किसी में सौ, किसी में पचास, किसी में चालीस। अच्छा आपके नहीं आते पचास चालीस, ओ सॉरी, वो आपके भी अस्सी नब्बे वाले होंगे। अच्छा, तो इस वाले जो नंबर आते हैं ना कि आप परसेंट निकालते हो तो आप एवरेज निकाल रहे हो तो एक तरह से। अब खुद सोचो, जब आप एवरेज निकालने की कोशिश करोगे, आप क्या करोगे, सबको जोड़ोगे, फिर उनका डिवाइड बाय आधा जो भी करोगे, उनका नंबर से डिवाइड करोगे। मतलब मैं ये कहना चाहता हूँ, आप ये करोगे I one plus I two plus I three dot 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 I N divided by N type का करोगे। यानी यहाँ पे I one, I two, I three, I four, I four ये सब कुछ करोगे, फिर ये करोगे, ये करोगे, ये करोगे, डिवाइडेड बाय एन करोगे। आपको नहीं लगता कि इसमें एक प्रॉब्लम हो जाएगी? सर क्या होगी वो प्रॉब्लम? प्रॉब्लम सर ये हो जाएगी ना कि यहाँ पे आपने जो करंट है, जितना करंट है सब आपने जोड़ दिया, जितना भी आया मान लेते हैं। आप मुझे बताओ जितना ऊपर है उतना ही करंट नीचे मिला नहीं मिला आपको, सेम टू सेम उतना ही मिला नहीं मिला, सिमेट्रिक ग्राफ है। और, और तो और छोड़ो, वो अगर प्लस में था, अगर ये करंट की टोटल वैल्यू एक बारी के लिए मैं कहता हूँ इन सबका जोड़ आपको मिला के पाँच एम्पियर मिला, एक बारी मैं कह रहा हूँ, तो क्या आपको नहीं लगता कि इसका भी पाँच ही एम्पियर मिलेगा, लेकिन वो क्या होगा, नेगेटिव। तो आप क्या करोगे, दोनों को जोड़ोगे, फिर आप ऐसे बोलोगे डिवाइडेड बाय टू करोगे एवरेज निकालने के लिए इस बारी में, क्योंकि इसको एक मान लोगे मोटा मोटा, क्या आएगा आंसर? जीरो। ओहो सर क्या फ़ायदा हुआ, एवरेज करंट तो जीरो आ गया, एवरेज करंट कितना आ गया? जीरो आ गया। तो इसीलिए एक क्वेश्चन बनता है जनरल नॉलेज का एमसीक्यू में कि किसी Alternating current के लिए कंप्लीट साइकिल में एवरेज करंट की वैल्यू कितनी होती है? जीरो होती है, उसमें क्या है। लेकिन लोगों ने बोला नहीं यार ऐसे अगर हम करेंगे तो बच्चों का सिलेबस कैसे बढ़ेगा, फिर सिलेबस भी तो बढ़ाना है उनको, थोड़ा बहुत टेंशन भी तो देना है। तो ऐसा ऐसा करते हैं ना कि कंप्लीट नहीं निकल रहा चलेगा, तो आधा तो निकाल सकते हैं, आधे का तो एवरेज निकाल सकते हैं ना। हाँ सर, यानी आधे का मतलब सर ऐसा करते हैं जो हाफ साइकिल है ना सिर्फ उसका ही एवरेज निकाल लेते हैं, मतलब भले ही ना पता चले मैं जीरो होने से, लेकिन इतना तो पता कर लेते हैं वो फाइव ही था कि क्या था, क्योंकि जितना ये था उतना ही वो है, तो कितना है वही पता कर लो यार, फाइव, फाइव है, टेन है, फिफ्टी है, वही पता कर लो। मैंने कहा समझ गया यार, समझ गया, मतलब आप चाहते हो कि हम मतलब लगे रहे बस दो दो बजे तीन तीन बजे रात के, ठीक है कर लेते हैं, हमारा मोटिव समझ। अब इन्होंने डिफाइन किया बहुत ब्यूटीफुली, डेफिनेशन सुनो I average की। इन्होंने कहा I average वो डीसी करंट है। मैंने कहा क्या है क्या रे भाई यार, क्या है क्या रे? बोले हाँ सही कह रहे हैं हम। बोले वो डीसी करंट है, यानी मुझे अभी डीसी करंट के लिए भी काम करना पड़ेगा, यानी टी रखाना पड़ेगा। और आप जैसे कि आप जानते हैं कि टी डीसी करंट के लिए आई हमेशा कांस्टेंट चलेगा, कांस्टेंट चलेगा, कांस्टेंट कांस्टेंट एकदम सीधा। ये कह रहे भैया वो डीसी करंट है आई जो उतना ही चार्ज एक्यूमुलेट करता है दिए गए टाइम में जितना उतने टाइम में Alternating current करता है। आप बोले सर ये तो टंग ट्विस्टर हो गया, क्या बोलना चाहते हो आप? देखो मैं क्या कह रहा हूँ, मैं कह रहा हूँ मान लेते हैं हम टी बाई टू सेकेंड पे चर्चाएं कर रहे हैं ना, तो आपको ना चित्र को अच्छा लगे इसलिए मैं बाकी चीज़ों को हटा देता हूँ, टी बाई फोर वगैरह सब मैंने हटा दिया, चित्र में थोड़ा खूबसूरती नजर आनी चाहिए, हमारे अंदर का आर्टिस्ट खुश होता है। तो उससे क्या होगा कि आप ना टी बाई टू सेकेंड पे चर्चा करने लगे, मतलब आपने, आप बोल रहे हो कि मुझे जीरो से टी बाई टू टाइम तक के बीच में चर्चा करनी है, गॉट it, ठीक है। अच्छा अब बहुत ध्यान से देखना है, बहुत ध्यान से देखो इधर, I is equal to क्या होता है, क्या आप जानते हो? क्यू बाई टी होता है, हम्म होता है। अच्छा एक काम करते हैं, ये तो Alternating current पे अगर हम फोकस करें तो ये तो हर इंस्टेंट पे बदलता रह रहा है, तो क्या होगा सर? सर ऐसा करते हैं ना, एक छोटे टाइम इंटरवल के लिए हम आई को निकालने की कोशिश करते हैं। मैं क्या कहना चाह रहा हूँ, मैं कह रहा हूँ क्या मैं कह सकता हूँ कि I D T is equal to मेरे पास डी क्यू टाइप का कुछ होगा, यानी कि चार्ज की वैल्यू होगी, या दूसरे शब्दों में अगर मैं दोनों तरफ इंटीग्रेट करूं तो डी क्यू डी क्यू बहुत सारे जुड़ के कंप्लीट क्यू बनेंगे और इस तरफ बनेगा I D T इस तरीके का। अच्छा सर, अगर आपने कभी मैथ्स वगैरह पढ़ ली गलती से, वैसे तो मैथ्स वाले भी कभी-कभी नहीं पढ़ते इन चीज़ों को, अगर आप मैथ्स के नहीं हैं तो आराम से सुनो मेरी बात को, देखो ध्यान से सुनो। जब ये वाई होती है ना एक्सिस, इसीलिए टाइम लगता है, पता है आपको ये चीज़ें बताने में, छोटी चीज़ होती है, ऊपर से बोल के चल लूँगा अगर मैं चाहूँ तो यहाँ पे, लेकिन फ़ायदा नहीं होगा। इधर देखो वाई और एक्स, जब भी ना वाई और एक्स एक्सिस के बीच में कोई ग्राफ बना, एग्जाम्पल के लिए ना, एग्जाम्पल के लिए एग्जाम्पल दे दूँ आपको एक, लो ये बना, दिख रहा है आपको सबको। इसमें ना मान लेते हैं कि ये पॉइंट, अ, टू कॉमा थ्री का, इसका एक ही मतलब है कि यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस टू है और यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस कितना है, थ्री है। आप मेरी बात समझ पा रहे हो? इस ग्राफ में ना जो भी आपका कर्व बना, जैसे ये कोई जो कर, जो आपको ये चीज़ दिखाई दे रही है, कोई लाइन की एक इक्वेशन है, ये कोई एक लाइन की इक्वेशन है, कुछ ना कुछ होगी वो y is equal to f x type की।
इसने जो भी ये बनाया है ना, एरिया अंडर दी कर्व बोलते हैं इसे, ये एरिया निकला। ये आपको पता है कुछ और नहीं होता बल्कि वाई डी एक्स से रिप्रेजेंट किया जाता है इंटीग्रेशन में। तो ये कुछ और रिप्रेजेंट नहीं करता, मैं सिर्फ कहना चाहता हूँ ये एरिया को रिप्रेजेंट करता है, इतना ही कहना चाहता हूँ। क्यों कहना चाहते हो सर इतना? इसलिए कहना चाहता हूँ ना क्योंकि अभी y के प्लेस पे i है और t के प्लेस पे तो t है। अब खुद सोचो ये एक तरह से y dx type की चीज़ आपको नहीं लग रही क्या? तो इसका मतलब इसका इंटीग्रेशन कुछ एरिया दे रहा होगा ना। अच्छा सर आप ये तो नहीं कहना चाहते कि कहीं कि, कि हमें इस कर्व में जो एरिया दिखता है वो चार्ज को रिप्रेजेंट, यही कहना चाह रहा हूँ मैं। मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि अगर आपने इस कर्व में जो आपको Alternating current में मैंने रेड कलर का शेडेड रीजन है, अगर मैं इस एरिया को निकालूं कैलकुलेट करके फॉर्मूला वगैरह लगा के एरिया निकालूं, वो एरिया की जो न्यूमेरिक वैल्यू होगी वो चार्ज की वैल्यू को बता रही होगी कि वहां पर इतना चार्ज हुआ इतने टाइम में। समझ रहे हो आप? तो area under the IT graph यानी current time graph represent what current, charge accumulation, उस समय जो चार्ज मौजूद है उसमें उसको बताता है। अच्छा यार ये तो जबरदस्त बात बताई सर आपने। हाँ आप सुनो डेफिनेशन क्या कहती है। डेफिनेशन कहती है दी उस डीसी करंट की वैल्यू जो हमें, देखो आप पहले पढ़ लो आराम से, लैंग्वेज पढ़ो, एवरेज और mean value of alternating current over half cycle, आधी साइकिल के लिए ले रहे हैं, is that steady current यानी DC current which will send the same amount of charge in a circuit in the time of half cycle is sent by the given alternating current in the same circuit in the same, पता नहीं क्या क्या बोल रहे हैं, अरे अजीब अजीब सी बात है। इधर देखो आराम से देखो, ये कहना चाह रहा हम उस डीसी करंट की बात कर रहे हैं। एक बारी के लिए मैं उस डीसी करंट की जो ये वैल्यू कांस्टेंट जा रही है इसे I average कह देता हूँ, क्योंकि क्वेश्चन हमारी डेफिनेशन कह रही है I average वो डीसी करंट है, कौन सा सर, जो उतना ही चार्ज एक्यूमुलेट करेगा जितना कि Alternating current को उतने ही टाइम के लिए अगर हम चला दें तो। यानी कि Alternating current चल रहा है ना, Alternating current चल रहा है चल रहा है चल रहा है, हमने उसे बोला पाँच सेकंड तक चलो आप, कितने सेकंड तक चलो, पाँच सेकंड तक। Alternating current चला पाँच सेकंड तक, पाँच सेकंड तक चला, और मान लेते हैं कि यहाँ से लेके यहाँ तक में पाँच सेकंड हो जाते हैं। हमने स्टॉप कर दिया और हमने देखा हिसाब किताब लगाया, हमें पता चला ये लाल लाल जो इलाका है इसकी कुछ वैल्यू है, मान लेते हैं इसकी वैल्यू तीन कूलम है, तीन कूलम चार्ज आया। अब वो पता क्या कहना चाह रहे हैं, वो कहना चाह रहे हैं अब इतने ही सेकंड के लिए, यानी इतने ही पाँच सेकंड के लिए आप डीसी करंट चलाओ, सेम कंडीशन लेके, सेम रेजिस्टेंस वगैरह जो जो होते होंगे वो सब लो, लेकिन इस बार भी पाँच ही सेकंड के लिए चलाना प्रणव। इसका मतलब सर इस बार भी हम पाँच ही सेकंड के लिए चलाएंगे, जीरो से पाँच सेकंड तक। वो कह रहे हैं जीरो से पाँच सेकंड तक जब आप चलाओगे और इसमें जितना एक्यूमुलेट आपका चार्ज हो जाएगा, मतलब अगर आपको तीन कूलम चार्ज ही एक्यूमुलेट करवाना है तो जितना करंट यूज होगा वो करंट एवरेज करंट है यार। मैंने उलझाया आपको, सॉरी यार अगर ऐसा है तो उलझा दिया मैंने आपको। कैसा हूँ यार मैं भी ना, कैसा कैसा हूँ यार मैं भी यार, यार मज़ा सा नहीं आया। ठीक कर लेता हूँ इसको, थोड़ा करेक्ट कर लेता हूँ ताकि आपको समझ में आए। आंखें बंद करो सबके सब अपनी, थोड़ा और करेक्ट करता हूँ एग्जाम्पल ताकि आपको समझ में आए। आप समझो दोबारा से डेफिनेशन। चलेगा यार, टाइम तो लगेगा यार, एक घंटा हो जाएगा हमें छोटे छोटे टॉपिक करने में, लेकिन करके जाएंगे, क्या है। सुनो अब, डेफिनेशन पता क्या कह रही, दोबारा से पढ़ते हैं एक बार डेफिनेशन को। वो कह रही ना कि alternating current को दिए गए टाइम में, जैसे सर मैंने ना जीरो से पाँच सेकंड तक alternating current का स्विच ऑन किया, जैसे आपके घर में जो चलता है alternating current है, स्विच को ऑन किया, बस पाँच सेकंड तक ऑन करो, बस पाँच सेकंड तक ऑन किया, कुछ ना कुछ करंट गया, ठीक है, जितना भी करंट गया उससे रिलेटेड जो चार्ज निकला होगा ना, वो चार्ज हमने कैलकुलेट करा, कैसे, IT graph में एरिया वगैरह जो भी निकलता है उससे। मान लेते हैं एक बारी के लिए वो दस कूलम है, मान नहीं सकते मेरे लिए इतना यार, मान लो ठीक है दस कूलम है। अब क्या बोल रहे ना, वो बोल रहे सेम काम करो, बैटरी वगैरह होती नहीं छोटी छोटी सी, उसको भी आप टक से ऑन करो, पाँच ही सेकंड के लिए करना बस उसको भी। अब अगर आपने वहां पे एसी में कोई बल्ब जलाया तो वही बल्ब को अभी भी जलाओ, अब ये नहीं कि यहाँ कुछ और चीज़ जला रहे, वही सेम रजिस्टर रखो, आप पाँच ही सेकंड के लिए करो, फिर से पाँच ही सेकंड के लिए करो, और तब तक मत रो, मतलब पाँच सेकंड तक करो, और ये देखो कि दस कूलम चार्ज कितने करंट को बढ़ाने पे, क्योंकि करंट आपके हाथ में है, डीसी करंट को आप अपने हिसाब से बढ़ा सकते हो ना यार, क्योंकि वो तो जितना रखोगे उतना ही रहेगा फिक्स। तो आप वो बोल रहा है कि पाँच सेकंड तक के लिए रखना है आपको, लेकिन उस करंट को इतना अमाउंट कर दो कि इससे निकला हुआ जो चार्ज डिसिपेट हो वो पहले वाले के इक्वल हो। मैं बताता हूँ मैं कहना क्या चाह रहा। मैं अगर मेरे से कोई कहेगा ना कितना करंट रखना पसंद करोगे, मैं सर दो रखूंगा करंट को इस बार, क्योंकि मुझे पता है वो दस कूलम चार्ज मुझे रखना है वहाँ पे, और क्योंकि मुझे ये भी पता है कि IT graph के बीच अंडर जो एरिया होता है वो चार्ज को रिप्रेजेंट करता है। अब खुद सोचो कि जब ये एरिया दस होना चाहिए तो और ये लेंथ अगर पाँच है तो उस लेंथ को कितना होना पड़ेगा रेक्टेंगल का एरिया निकालने के लिए, खुद सोचो। मुझे पाँच सेकंड तक ही चलाना है, ये भी तय है, दस कूलम चार्ज ही आना चाहिए, ये भी तय है। तो अब मेरे हाथ में करंट ही रहा जिसे मैं ऊपर या नीचे कर सकता हूँ। तो सर मैं पसंद करूँगा करंट को अपने डीसी करंट को दो रखना। इस समय आपकी एवरेज वैल्यू दो आ गई, इसका मतलब एवरेज वैल्यू दो आ गई, ऐसे ही आती है फिर, यही है जो भी है, ठीक है। ये तो था एग्जाम्पल, एग्जाम्पल पता नहीं क्या क्या देके मैंने बहुत अच्छे से वैसे समझाया। प्लीज़ यार मेरे लिए एक बार रिपीट कर लेना अगर समझ नहीं आया, मेरे लिए कर लेना इतना, ठीक है, क्योंकि मुझे पता है मैंने बता दिया, वो थोड़ा सा एक रह गया होगा अगर बाई चांस समझ नहीं आ रहा होगा, एक बार रिपीट प्लीज़ कर लेना मेरे लिए। अब मैं पता क्या कर रहा हूँ, इसको जनरल करके सॉल्व कर लेते हैं, छोड़ो ना यार सॉल्व कर लेते हैं, उसमें क्या है, कर ले सॉल्व, आ जाओ उधर, जनरल करके सॉल्व कर लेते हैं। अब जो मैंने कहा ना उसे जनरल करेंगे, वो तो एग्जाम्पल वगैरह दिए, अब एक जनरल कर लेते हैं। देखो ये सर ये केस था, ये आपने ऊपर डीसी करंट चला रखा साथ साथ, और इसमें क्या बोल रहे हैं आप, आप बोल रहे हैं कि मान लेते हैं ये I average हमने इतना करंट देना पसंद किया। क्यों पसंद किया? क्योंकि हमारा मानना है कि उस टाइम टी बाई टू पे जितना एक्यूमुलेशन ऑफ चार्ज हुआ है, let us say Q accumulation of charge हुआ है, हमारा मानना है उतना ही क्यू चार्ज का accumulation T by two time में हो जाता है जब हम करंट I average डालते हैं। वाह सर, आप समझ में आया, बहुत अच्छे से क्लैरिटी भी आई। अच्छा तो आप ये कहना चाह रहे हो, अब अब मोहल्ले वाले आने वाले हैं और कुछ नहीं कि भाई ये क्या हल्ला मचा रखा है यार, ये रात के ग्यारह ग्यारह रात के दो दो बजे क्या हल्ला मचाते हो यार। ठीक है कोई बात नहीं, करते हैं।
ठीक है, तो अब क्या होगा, अब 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 आपने सिर्फ डेफिनेशन को फुलफिल कराना है। क्या मैं इस इस मैं निकाल नहीं सकता इस चार्ज एक्यूमुलेशन की वैल्यू? निकाल सकता हूँ सर, क्योंकि ना ये जो करंट है ना, ये alternating current जो निकल रहा है, इसकी value I is equal to I naught sine of omega T. अब देखो यार, इसलिए आता है मुझे मजा, पता है आपको, क्योंकि अब मैं बिल्कुल शर्माऊंगा नहीं ये लिखने में, क्योंकि मैंने डिराइव करा है, मेहनत करी है यार। ठीक है, I is equal to I naught sine omega T हो गया। अब सर एक काम करते हैं, अगर आपको ना वो निकालना था तो क्योंकि हमें भी पीछे पड़ा, अगर आप याद करोगे मैंने पीछे आपको पढ़ाया, दिखाया मैंने आपको कि Q is equal to I D T होता है। आप प्लीज़ देखो मैंने कैसे बताया था। तो आई के प्लेस पे मैं I naught sine omega T रख दूंगा और उसके बाद डी टी रख दूंगा। फिर मैं क्या बोलूँगा, Q is equal to I naught sine omega T. छोटे मोटे इंटीग्रेशन है, मैं यार इस पर ना ज़्यादा टाइम नहीं दूंगा अभी प्लीज़, हाँ मैं बस रेफरेंस दे दूंगा। अगर आपको बाई चांस नहीं आते हैं तो आप हो सके तो फॉर्मूला याद ही करो, फिर आप क्या कर सकते हो, वरना साइन ओमेगा टी का, अच्छा देखो कहाँ से कहाँ तक जाना है सर मुझे, जीरो से टी बाई टू टाइम तक ही जा रहा हूँ। देखो आपके लिए मैं लिख देता हूँ यहाँ पे भले ही, साइन ओमेगा टी का जो इंटीग्रेशन होता है ना, निगेटिव का कॉस थीटा होता है, यानी साइन थीटा का नेगेटिव का कॉस थीटा होता है। तो इस बारी में नेगेटिव का कॉस ऑफ ओमेगा टी हो जाएगा, क्योंकि थीटा के प्लेस पे वो अपर लिमिट, लोअर लिमिट और अपर लिमिट को ऐसे रखा जाता है। इस करने के बाद तो आपके पास आ जाएगा Q is equal to I naught, negative को चाहो तो बाहर ले लो, एक बार जो टी दिख रहा है ना वेरिएबल, उसके प्लेस पे अपर लिमिट डाल दो और एक बार उसी के प्लेस पे लोअर लिमिट डाल दो। मैं प्रॉपर कराता हुआ चलूंगा आपको, लेकिन जहाँ पे मैथमेटिक्स के फॉर्मूले यूज होंगे वो मैं लिख दूंगा, अदरवाइज जो मैथ्स में होंगे उनको याद होंगे ऑटोमेटिकली। कॉस ऑफ, और ज़्यादा टेंशन कोई नहीं लेगा, ओमेगा का मतलब हो गया two pi by T into T by two. कभी मैथ्स में प्रॉब्लम होती है बताना, मैं फ्यूचर में कभी आप कॉम्पिटिशन वगैरह की तैयारी करोगे उसके लिए मैं आपके लिए मैथमेटिक्स के जो जो चीज़ें यूज होती है एक बार ही बना दूंगा, ताकि आपको बार बार टेंशन ना हो। कॉस पाई की वैल्यू ना my dear minus one होती है, सोचो क्यों होती है, मैंने पीछे बताया था जो जीरो पे होती है पाई पे उसी की अपोजिट होती है। कॉस जीरो वन होता है तो कॉस पाई पे कितना होगा, माइनस वन। दोबारा सुनो मेरी बात को अगर समझ नहीं आई तो, माइनस वन। आप अगर इसे सॉल्व करोगे, गॉड कुछ गड़बड़ तो नहीं हो रहा, नहीं सर नहीं हो रहा, माइनस माइनस का टू आई नॉट इस टाइप का मेरे पास कुछ ना कुछ एक आंसर निकला। यानी मुझे समझ में आया कि मेरा जो क्यू निकला चार्ज वो two times of I naught है। यानी ये क्यू बताओ निकल गया, निकल गया, क्योंकि सर जब alternating current आपके पास मौजूद है तो आई नॉट हंड्रेड परसेंट पता होगा हमें, इसीलिए उसका ही ट्वाइस करोगे तो उतना करंट एक्यूमुलेशन हुआ है आपका। अच्छा सर ये बात कर रहे हैं, हाँ सर यही है, क्या करें अब हम ऐसे ही बात कर रहे हैं, छोटी छोटी मोटी करते हैं। अच्छा अच्छा अब एक बात बताओ, ये I average जो निकला ना उस फॉर्मूले के अकॉर्डिंग यहाँ से कायदा क्या कहता है कि चार्ज क्या होगा, फिर से एरिया के मतलब ये एरिया है ना चार्ज, तो एरिया क्या होगा, I average किसके बराबर है, ये वाली लेंथ के, टी बाई टू क्या है इस वाली लेंथ के, तो I average into T by two type का हो गया। मुझे बताओ इक्वेशन वन और टू क्या सेम बात कह रही है, क्योंकि वो कहती है उतना ही चार्ज एक्यूमुलेशन होना चाहिए, इसका मतलब टू आई नॉट बराबर कितना हो गया, I average into T by two. Sir आपने ना इतनी बड़ी गलती करी है ना सर, आपको ना मतलब उसका बहुत बड़ा मतलब पाप लगेगा आपको इस चीज़ का, बहुत बड़ी गलती कर दी आपने बातों बातों में बच्चों के चक्कर में। देखो ऐसे हुआ होता क्या है ना सर यार, आप थोड़ा सा ना एक फंडा ध्यान रखना। अभी यहीं पे मुझे दिक्कत महसूस होती है कि यार ये भी बच्चों को ये वाली चीज़ें आती होंगी नहीं आती होंगी। देखो यार साइन थीटा जैसे साइन ओमेगा टी है ना, तो डी टी था इसका इंटीग्रेशन, मैंने क्या कहा माइनस का कॉस ओमेगा टी ना, लेकिन आपको ना ये जो ये साइन टी होता, ये भी टी होता तो सही था, लेकिन ये टी नहीं है, ये ओमेगा टी है, तो जो एक्स्ट्रा चीज आती है उसको डिवाइड में डाल देते हैं, बस ये ध्यान रखने का है, ये ध्यान रखने का। इंटीग्रेशन में डिवाइड में डाल देते हैं, चाहो तो नोट कर लो मेरी बात को, डिफरेंशिएशन में मल्टीप्लाई में डाल देते हैं, इस चीज को हम चेन रूल कहते हैं, ठीक है। हाँ, तो मैंने बताया क्या गलती करी, आप देखो जब मैंने साइन ओमेगा टी में ओमेगा टी का मैंने ओमेगा को डिवाइड में डालना था, यानी डिवाइड में आना था, वो तो शुक्र है कि चलो लिखने में बेकार नहीं लग रहा है, यहीं कहीं बाहर ले लेंगे उसे, ये बाहर हो गया और इस तरीके से मेरा यहाँ पे two I naught upon omega type का हो गया। अब उस हिसाब से ये ऐसा हो गया, मुझे ए एवरेज निकालना है और, अ, आई नॉट, आई नॉट तो कट गए यहाँ से, अ, नहीं सॉरी आई नॉट कहाँ से कटेगा, वो हो गया, खत्म हो गया, खत्म हो गया, बधाई हो। I average मेरा निकल चुका है। I average की जो वैल्यू है this is simply two I naught upon omega, और उसके आप चाहो तो टी को इधर ले आओ और टू को ऊपर भेज दो, ऐसा हो गया। अब देखो ओमेगा इज इक्वल टू ना कुछ नहीं होता, एंगुलर फ्रीक्वेंसी होता है, जो नॉर्मली क्या होता है खुद ही सोचो, ओमेगा इज इक्वल टू क्या होता है, एंगुलर वेलोसिटी कहा था ना मैंने थोड़ी देर पहले। कंप्लीट टाइम पीरियड करने में कितना एंगल लेगा कोई एंगल सब्टेंड टोटल 360 ना, और टोटल टाइम कितना लेगा एक टाइम पीरियड के बराबर, तो omega is equal to two pi by T, हम बहुत 36 बार यूज़ करेंगे। ऊपर बचा फोर आई नॉट, ओमेगा के अपॉन में two pi upon T, T यहाँ गया, ये यहाँ गया, टी ने टी को काट दिया, टी इसने उसको काट दिया, two I naught upon pi आ गया। बहुत ब्यूटीफुल हमारा एक रिलेशन आ गया। थोड़ा टाइम लेंगे लेकिन चलेगा, कोई दिक्कत नहीं। I average की वैल्यू आ गई। यार सारी चीज़ें आपको कुछ नहीं करना, मैंने आपके लिए पूरे नोट्स बहुत बढ़िया से बना रखे हैं, आपको सिर्फ उन्हें एक बार देखना है बस। जितना टाइम दे रहे हो अभी दे रहे हो आप, इसके अलावा कुछ नहीं दोगे। अगर आप इस ना टू बाई पाई को सॉल्व करोगे, क्योंकि दोनों सॉल्वेबल हैं, तो आपके पास रिजल्ट आएगा 0.637, जिसे हम 63.7 कह सकते हैं परसेंट में इंटू आई नॉट. और ये चीज़ मैंने यहाँ लिखी है इसलिए मैं ज़्यादा नहीं बोल रहा, आप ध्यान से देखो, ये चीज़ जो मैंने आपको बोली वो यहाँ दिख रही है। अब उसी कैलकुलेशन को जो मैंने पीछे कराया, इन्होंने शॉर्टकट मार के यहाँ पे मैंने करवा रखा है आपको, आप आराम से कर लेना। ये पूरी स्लाइड में जो आपको दिख रहा है ये शॉर्टकट वगैरह, ताकि आपको रिवीजन करो समझ में आ जाए मेन फंडा क्या है। कैलकुलेशन इसमें नहीं कर रखा मैंने ताकि आपके लिए ज़्यादा कॉम्प्लिकेशन ना हो। कैलकुलेशन कर रहा हूँ तो जो मैंने वीडियो में बता रखा उसकी प्रैक्टिस वगैरह कर लो और बहुत अच्छे से कवर हो जाएगा, ठीक है। सेम काम जो आपने एवरेज करंट के लिए किया वही आपका एवरेज पोटेंशियल के लिए भी होगा, ईएमएफ के लिए भी होगा। बस ध्यान क्या रखना है, क्वेश्चन एमसीक्यू में आ जाएगा कि जो मीन करंट की वैल्यू है एक कंप्लीट साइकिल के लिए कितनी होती है, और आप ये लिख के आ जाओगे, गलत हो जाएगा। कंप्लीट साइकिल के लिए जीरो होगी, हाफ साइकिल के लिए होगी 0.637 into I naught, I naught मतलब पीक करंट, और आई नॉट का आप कह सकते हो कि 63%। आप समझ पा रहे हो मेरी बात? ठीक है, हम्म, समझ पा रहे हैं सर। एक तो चीज़ समझ में आ गई सर हमें, इसको बहुत अच्छे से नोट कर लेना कि हमें समझ में आ गया I average किसे कहते हैं। एक बात मैं बता दूं आपको, अगर आप बुरा ना माने तो सर, एक ना नया टर्म है इसका नाम है I R M S value, इसे आई वर्चुअल वैल्यू भी कहते हैं, रूट मीन स्क्वायर वैल्यू कहते हैं। कायदा तो ये कहता है रूट मीन स्क्वायर क्या होता है, वो कहता है कि रूट मीन स्क्वायर, सबसे पहले पीछे से आओ ऐसे करके, सबसे पहले स्क्वायर लो सारे करंट का, I one square, I two square, let से I N current ले लेते हैं स्क्वायर, फिर मीन लो। मीन कैसे लेते हैं सर? जितनों को सारों का स्क्वायर करा स्क्वायर करा, मीन कैसे लेते हो? सारों को जोड़ दो और डिवाइड बाय एन कर दो। यानी अभी तक तो मैंने सिर्फ स्क्वायर लिया, I one का स्क्वायर, आई टू का स्क्वायर, आई, अब मैं जोड़ रहा हूँ फिर डिवाइड कर रहा हूँ, इसे मीन कहते हैं ना, एवरेज लेना, और उसके बाद उसका रूट ले लो। तो आप समझ में आ रहा होगा आपको स्क्वायर रूट मीन स्क्वायर क्यों कह रहे हैं। उल्टा करो, स्क्वायर मीन फिर रूट, पहले हमने सबको स्क्वायर किया टर्म्स को, फिर मीन लिया। लेकिन इससे कुछ होगा नहीं, ये तो सिर्फ ऐसे ही लिख दिया मैंने, ये कुछ काम की चीज़ नहीं है। जो असली काम की चीज़ है वो मैं आपको बताने जा रहा हूँ। इधर देखो, अब इसकी डेफिनेशन सुनना है, इस बेचारे की डेफिनेशन क्या है। जैसे इसने इससे पहले एवरेज के लिए डेफिनेशन दी थी ना, अब देखते हैं इसके लिए क्या डेफिनेशन देता है। इसके लिए बोलता है कि जैसे ये आपको करंट नजर आ रहा होगा, ये ये करंट नजर आ रहा है, ये यहाँ पे कहीं पे अपनी एक पीक वैल्यू देता है आई नॉट। इस करंट का नाम क्या है सर? इसका नाम है I is equal to I naught sine omega T. अब आपको समझ में आ रही होगी घटनाएं क्या क्या हो रही है। ये कहता है कि हमने पूछा भैया क्या है I R M S, क्या है वर्चुअल वैल्यू ऑफ करंट या virtual value of E M F किसे कहते हैं हम, I R M S किसे कहते हैं, हमने बोला। ये बताएंगे बोल रहे हैं पिछली बार की तरह बोल रहे वो डीसी करंट, मतलब लौट के डीसी करंट पे ही आना है, वो डीसी करंट को हम I R M S कहेंगे, मतलब इसको ही आर एम एस कह देंगे डीसी करंट को। अच्छा जी, अच्छा जिसमें ना, अब सुनो फिर से वही काम, एग्जैक्टली वही काम करना है जो पहले किया था। फिर से एसी करंट का स्विच ऑन करोगे जाके, कुछ फिक्स टाइम के लिए करोगे, मान लेते हैं फिर से पाँच सेकंड के लिए खोल लिया हमने स्विच जाके, कितने सेकंड के लिए खोल लिया, पाँच सेकंड के लिए। तो पाँच सेकंड को लिखने के लिए हम यहाँ पाँच नहीं लिखेंगे, टी बाई टू लिखेंगे, क्योंकि जीरो से लेके कंप्लीट टी है तो उसका आधा लिया लेने के लिए ना, क्योंकि पूरा लेंगे तो फिर वो जीरो हो जाता है, इसलिए पूरा नहीं लेते। हमने क्या किया, फिर से उसे पाँच सेकंड के लिए खोला, पाँच समझ रहे हो आप, इतने सेकंड के लिए खोला, कुछ करंट गया हुआ। अच्छा सर इस बार करंट जब आता है आपको पता है हीट भी डेवलप होती है, तभी तो आप प्रेस वगैरह कर पाते हो, क्योंकि करंट की हीटिंग इफेक्ट है, heating effect of electric current, press गर्म कर पाते हो, पानी गर्म कर पाते हो वगैरह वगैरह। तो सर हम क्या करते हैं ना, करंट से हमारी हीट जनरेट होती है। कितनी होती है सर वो हीट? सर वो जो हीट होती है ना वो असल में कुछ और नहीं बल्कि पावर ही है एक तरह की। अब जैसे मैं आपको ये कहना चाहता हूँ कि उसकी जो वैल्यू होगी वो आप ऐसे समझ सकते हो कि पावर is equal to, शायद आपको पता होगा वर्क डन अपॉन टाइम होता है, पता है। ये जो वर्क है, वर्क मतलब वर्क यानी एनर्जी, एनर्जी यानी हीट, यही है वो हीट। यानी वर्क बराबर क्या है, वर्क मतलब हीट होगी पी टी। इसी से मैं आपको ला रहा हूँ, मैं बेसिक से ला रहा हूँ आपको। इधर देखो पी बराबर क्या होता है सर, पावर बराबर आप कह सकते हो we into आई, आप जानते होंगे शायद, नहीं जानते सुन लो, वोल्टेज इंटू करंट होता है और ये टी हो गया। तो कुल मिला के आपकी जो डब्ल्यू है इसे जनरली हीट का एच लिखा जाता है। तो कुल मिलाकर पूरी कहानी में मैं सिर्फ इतना मात्र कहना चाहता हूँ कि जब कोई हमसे कहता है कि हीट कितनी होती है तो हम कहेंगे एच is equal to होता है P is equal to V I into T होता है, लेकिन इसको ऐसा नहीं लिखा जाएगा। इसमें क्या करेंगे हम, I is equal to V, V is equal to क्या होता है I R ना, तो V is equal to I R लिखा मैंने और ये I T को वापस लिख दिया। इसके बाद आई आई कितना हो गया, आई स्क्वायर आर टी। मैं चाहूँ तो आपको बोल दूंगा डायरेक्ट ही ये फॉर्मूला याद रख लो, लेकिन मैंने थोड़ा दिखा दिया, कोई बात नहीं, चलता है, टेंथ क्लास में आ जाता है ये। तो कुल मिला के हीट जब हम निकालते हैं ना, वो आई स्क्वायर इंटू are मतलब रेजिस्टेंस इंटू टाइम टेकन होती है, ठीक है। ये था डीसी करंट के लिए, क्योंकि डीसी करंट में करंट बदलता नहीं है, टाइम ठीक है। लेकिन सर अभी हम एसी करंट पढ़ रहे हैं, एसी करंट में हीट निकालनी है। फिर मैं बताता हूँ डेफिनेशन क्या है।
मुझे यहाँ से लेके यहाँ तक में हीट हीट लॉस निकालना है, कितना हुआ? क्या आपको लगता है कि आई सब जगह सेम है? सर यहाँ तो कुछ आई है, वहाँ कुछ और आई है, वहाँ कुछ बढ़ गया, वहाँ और बढ़ गया, यहाँ तो पीक हो गया, यहाँ कम हो गया, यहाँ कम हो गया, यहाँ कम हो गया। क्या आपको नहीं लगता कि कभी आपकी हीट ज़्यादा होगी कभी कम होगी? कैसे करोगे आप? ऐसे सिचुएशन में इंटीग्रेशन लेते हैं। उसमें करते हैं एक छोटे से सेगमेंट में कैलकुलेट करते हैं चीज़ को। जैसे अगर आपको हीट कैलकुलेट करनी है ना इसमें, तो आप एच मत करो, आप डी एच को कैलकुलेट करो। यानी आप बोलो आई स्क्वायर, रेजिस्टेंस जो भी होगा ठीक है, वो तो बदलेगा नहीं, आर है। उसके बाद टी लेना है, टी कितने टाइम पीरियड के लिए, आ, नहीं अब मैं तो छोटे टाइम पीरियड के लिए ले रहा हूँ, तो मैं डी टी टाइम के लिए ले रहा हूँ, इसलिए मैंने ऐसा कर दिया। आप मेरी बात समझ पा रहे हो? अब ये जो डी एच निकलेगा ये एक बहुत छोटे टाइम इंटरवल के लिए, मान लेते हैं यहाँ के लिए, जहाँ पे आई हमारा बदला नहीं, इतना छोटा कि हमने इतना छोटा लिया कि आई के बदलने में कोई फर्क ही नहीं आया, लगभग ना के बराबर बदला, तो उस समय हमने ये फॉर्मूले का यूज़ कर सकते हैं। अब सुनो कहती क्या डेफिनेशन, I R M S कहते किसे? सर I R M S क्या कहता है कि एसी करंट जो आपका होता है, एसी करंट में दिए गए टाइम के लिए जितनी हीट आपकी निकलती है उसमें डीसी करंट की वो वैल्यू जो उतनी ही हीट प्रोवाइड कर देती है उतने ही टाइम में, हम उसे कहते हैं I R M S. पिछली बार चार्ज प्रोवाइड करी थी ना, आज चार्ज के प्लेस पे सिर्फ हीट आ गई बस, और कुछ नहीं हुआ। यानी इस बारी में यहाँ हीट होनी चाहिए। अब वो एरिया नहीं दिखाऊंगा मैं क्योंकि हीट एरिया वगैरह से कोई इसका रिलेशन नहीं है पिछली बार की तरह, क्योंकि पिछली बार तो जो एरिया था वही चार्ज था, इस बार ऐसा कुछ नहीं है, इस बार आपको कैलकुलेट करना पड़ेगा। और मुझे लगता है आप यार मेरी बातें समझ पा रहे हो यार, आप मुझे लगता है आप समझ पा रहे हो, ज़बरदस्ती करने लग जाऊँगा मैं आपसे फिर, ठीक है, अगर आप बोलोगे नहीं समझ रहे तो। हाँ यार देखो इधर सुनो कहानी क्या होती है। यानी अगर मैं इस डी एच को इंटीग्रेट करूं, कांट I just say कि H is equal to I square R D T, और उसके बारे में मैं कह सकता हूँ आई क्या होता है, Alternating current में क्या होता है, I my dear I naught square, और आर को भी बाहर ले लेता हूँ, कांस्टेंट रहेगा, sine square omega T D T. अब मेरी बात ध्यान से सुनो, मैंने कुछ नहीं किया, I naught sine omega T का स्क्वायर कर दिया, आर को बाहर ले लिया, बस ऐसा ही किया हुआ। अब एक छोटा सा इंटीग्रेशन फिर से यहाँ पर लौट के आ रहा है बार बार, ये यही चलता है इंटीग्रेशन में, मैथ्स में चलता है ये साइन स्क्वायर थीटा का इंटीग्रेशन ना। अभी हमें साइन स्क्वायर ओमेगा टी का इंटीग्रेशन करना है। मैं हल्का सा आपको हिंट दे देता हूँ वैसे अगर आप समझना चाहते हो, अदरवाइज तो फिर ये मैथ्स का टॉपिक बन जाता है। One minus two sine square theta होता है, देखो फॉर्मूला कॉस थीटा का। इसकी हेल्प से हम क्या करते हैं, मैं थोड़ा बेसिक से ला रहा हूँ ताकि जिसको समझना होगा वो समझ लेगा, जिसको नहीं समझना होगा फिर वो याद कर लेना अपने हिसाब से डायरेक्ट फॉर्मूला। अदरवाइज मैं आपको अच्छा लगे इसलिए मैं थोड़ा सा प्रॉपर करके दिखा रहा हूँ कि कैसे किया जाता है। साइन स्क्वायर थीटा का इंटीग्रेशन देख लो, ऐसे किया जाता है, डी थीटा डी थीटा लगाना, उसका तो नहीं कर सकते आप, लेकिन इसका कर सकते हो। हाफ को बाहर ले लो, वन का यानी डी थीटा, और उसके बाद माइनस करके कॉस टू थीटा का इंटीग्रेशन करना पड़ेगा आपको, इस तरीके से डी थीटा लेना पड़ेगा। हाफ डी थीटा का इंटीग्रेशन कितना हो जाएगा थीटा, और कॉस टू थीटा का इंटीग्रेशन कितना हो जाएगा sine two theta divided by two. इसमें मैं प्लीज़ यार ज़्यादा नहीं बोलूँगा मैं इसमें।
मैं इस पर ज़्यादा नहीं बोलूँगा, मैंने करके दिखा दिया आपको, ऐसे होता है। तो यही फिनोमेना को आप यहाँ पे लगा सकते हो, क्योंकि साइन स्क्वायर ओमेगा टी का इंटीग्रेशन क्या होना चाहिए, देखो अब ध्यान से मैं यहाँ पे दोबारा कर रहा हूँ ताकि आपको अच्छा लगे। साइन स्क्वायर थीटा को क्या बोल सकते हैं, half one minus cos two into that theta, इस बार थीटा कितना है ओमेगा टी, इसको इंटीग्रेट करना है हमें, ठीक है, पीछे यही क्वेश्चन है, और जीरो से टी बाई टू के बीच में करना है, मैं यही रफ में कर रहा हूँ, पीछे डायरेक्ट आंसर लिख देंगे हाफ, ठीक है। देखो ये वन का इंटीग्रेशन टी के रिस्पेक्ट में टी होगा, कॉस टू ओमेगा टी का integration sine two omega t होगा, नेगेटिव नहीं आता ध्यान रखना। और पिछली बार की तरह मैंने आपको बताया था टी के अलावा जो कुछ है उसे डिवाइड में डाल दो, ये और लिमिट लग जाएगी zero to T by two. बहुत सुंदर, आपने बहुत अच्छे तरीके से इसे कवर कर लिया। एक बार अपर लिमिट रखनी होती है, फिर माइनस करके लोअर लिमिट करनी होती है उस वेरिएबल के प्लेस पे। सिमिलरली हमें यहाँ भी करना है, तो कहने का मतलब है एक बार साइन टू, देखो इधर देखो जरा, टू ओमेगा जो है ना उसको मैं ऐसा लिख सकता हूँ, टू ओमेगा के प्लेस पे मैंने पीछे बताया था आपको टू पाई बाई टी बोल सकते हैं ऐसा। तो बेसिकली टू ओमेगा का मतलब फोर पाई बाई टी है। आप ध्यान से देखें प्लीज़, जल्दीबाजी मत करें यार, मैं आपके लिए लिख रहा हूँ ना, आप भी आराम से करो। फोर पाई बाई टी हो गया, ये मैंने किया, और अपॉन में सिमिलरली टू ओमेगा के प्लेस पे मैं फोर पाई बाई टी बोल सकता हूँ। अब मुझे क्या करना है ना, एक बार मैंने अपर लिमिट डाली तो वो टी बाई टू यहाँ पर आया, ध्यान से देखो प्लीज़ ये, और सिमिलरली एक बार मैं लोअर लिमिट डाल के माइनस करूंगा, यानी sine four pi by T जो लिखा हुआ है यहाँ पर उसके प्लेस पे जीरो डालूंगा, तो ये जीरो डालने से ओवरऑल जीरो हो गया, इसकी जरूरत नहीं पड़ी। बाकी यहाँ टी ने टी को कट कर दिया, टू ने इसे टू टाइम्स कट कर दिया, तो साइन टू पाई फिर से my dear zero ही होता है, क्योंकि साइन थ्री सिक्सटी देखो अभी पीछे ग्राफ बताया था मैंने आराम से, जो साइन जीरो पे होता है वही, इसका मतलब जीरो। तो कुल मिला के यहाँ से कहानी में सिर्फ T by two minus zero point two यानी टी बाई फोर टाइप का बचता हुआ दिख रहा है, सिर्फ टी बाई फोर बचा हुआ दिखा मुझे, यानी कि जो ये मैंने यहाँ पर चीज़ लिखी है इसका पूरा आंसर मेरे पास सिर्फ टी बाई फोर है। कई बार तो बच्चे ना इसे डायरेक्ट याद कर लेते हैं, अगर वो आप लिख भी दोगे एग्जामिनेशन में टी बाई फोर, किसको पता चल रहा आपने क्या क्या करा था, इसलिए बच्चे लिख लेते हैं, बोलते हैं पकड़ लो गलती अगर हमारी पकड़ सकते हो तो लिख लेते हैं। आप मेरी बात समझ पा रहे हो? तो इस तरीके से हमने इसे कैलकुलेट कर लिया। अब देखो ये हमने कहा क्या था डेफिनेशन में कि डीसी करंट, उस डीसी करंट को ही हम आईआरएमएस कह देंगे जो कि उतनी ही हीट प्रोवाइड करता हो दिए गए टाइम में जितना alternating current करे, यानी कि इतने ही दिए गए टाइम में, यानी टी बाई टू टाइम में अगर हमने एक I current को बहाया है तो आप मुझे बताओ इस बारी में हीट क्या आनी चाहिए डीसी करंट में, आई स्क्वायर होती है, तो इस बार आई स्क्वायर के प्लेस पे आरएमएस होगा, I square RMS into क्या R into T, same resistance resistor लेना है हमने और सेम टाइम टेकन हमारा होगा। तो ये टू और वन सेम होने चाहिए according to the real definition of IRMS. मैं दोबारा रिपीट करूंगा डेफिनेशन को, लेकिन पहले एक बार देख लो। अब देखो मुझे दोनों को इक्वेट करना है, so I am just equating both of them. I R M S का स्क्वायर, फिलहाल मैं आर ही लिख रहा हूँ सिर्फ, और टी बाई टू, तो टू टू ज़ार हो जाएगा, ये कट गया, टी ने टी को काट दिया, आर ने आर को काट दिया। कुल मिला के आप यार समझ पा रहे हो कि I R square is equal to I naught square divided by two है। If you are agree with me then can't I just say कि I R M S is equal to square root दोनों तरफ ले लो and you will be getting I naught divided by root two. Very good, wonderful. ठीक है, मैं इसको दोबारा बोलता हूँ। देखो जहाँ पे कैलकुलेशन है, अगर आपको प्रॉब्लम हो रही होगी प्लीज़ मुझे बताना। मैंने देखो अपनी तरफ से कोशिश कर रहा हूँ, मुझे पता है टाइम जा रहा है, मुझे पता है यार, आपको पता है होता क्या है, थोड़ा ले लेता हूँ एक मिनट का टाइम। अब वो पता है होता क्या है, मैं टाइम उसी बच्चे के लिए ले रहा हूँ उसे समझ नहीं आता, और दिक्कत बताऊँ क्योंकि वही बच्चा सबसे पहले वीडियो छोड़ेगा। मुझे दुख इस बात का होता है, ये दुख है बहुत बड़ा, मैं इसी दुख के चक्कर में रह गया 2017 से अभी तक, ठीक है। वरना यार छोटा वीडियो बना के, मुझे भी पता है कि छोटा वीडियो बनाऊंगा, क्रिस्प बनाऊंगा, वीडियो में क्लिक सबसे पहले छोटे में ही होगा, ये सब बातें पता नहीं क्या क्या, ठीक है। लेकिन मैं बना ही उसके ले रहा हूँ। अब बताया करो ना कमेंट में फिर, अगर आपको समझ में आ रहा है, अगर आप वैसे हो तो मुझे समझ में आएगा कि यार हाँ जो मैं सोच रहा हूँ वो हो पा रहा है सक्सेसफुली, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं, ज़्यादा आपको डिमोटिवेट नहीं करते। I R M S बराबर इतना हो गया, ठीक है। अगर मैं डेफिनेशन को दोबारा बोलूँ I R M S की, बहुत सिंपल है, वो कहते, समझो प्लीज़ डेफिनेशन को यार, फॉर्मूला डिराइव भी रहने दो एक बारी के लिए, चलेगा, रहने दो, चलेगा, लेकिन समझो बात को। देखो बात क्या है, alternating current कहता है ना कि मैंने पाँच सेकंड के लिए स्विच ऑन किया, मेरे सामने रखा हुआ, मैं दिख रहा हूँ, आप भी देखो अपना स्विच, पाँच सेकंड में मैंने टक से स्विच को ऑन कर दिया, आप बोलते तो जाके कर लेता, लेकिन अभी कैसे, पाँच सेकंड में टक से ऑन किया, करंट चला, करंट ने फटाफट से फटाफट से हीटर को गर्म कर दिया, पाँच सेकंड मान लेते हैं, जितना भी गर्म किया पाँच सेकंड में, जितना भी गर्म हुआ वो, ठीक है। अब मैंने कुछ नहीं करने का, मुझे जाना है डीसी करंट के पास। मैं बोलूँगा डीसी करंट भैया, डीसी करंट भैया, उन्होंने मेरे लिए बीस जूल हीट निकाली है, बीस जूल हीट निकाली है। अब आपको जाना है उसी बल, उसी हीटर पे, उसी हीटर के पास जाना है आपको भी, लेकिन आपको चलाऊंगा इस बार मैं, इस बार अल्टरनेटिंग को नहीं चलाऊंगा, आपको भी बीस जूल हीट ही क्रिएट करनी है। अब ये बताओ करंट कितना दूं आपको मैं, क्लियर है? हाँ, करंट उसको बोलेंगे उसकी मर्जी का चलेगा, हम बोलेंगे आपकी मर्जी का चलेगा करंट, लेकिन बीस जूल करना है आपको भी गर्म। तब वो हिसाब किताब लगाएगा, आर कितना है, कितना टाइम तक करना है, यानी R square T by two, ये सब वैल्यू डालेगा ना यार वो। इधर देखो ना, वो आर की वैल्यू डालेगा क्योंकि रजिस्टर हमने हीटर दे दिया उसे, वो टी बाई टू उसको हमने बता रखा कि हमने उसको पाँच सेकंड तक चलाया था, वो ये भी डालेगा। फिर वो बोलेगा कितना गर्म करना है, वो एच भी डालेगा। फिर अपने आप क्या निकलेगा, जो निकलेगा करंट वो मुंह पे बोलेगा हमें कि इतना चाहिए मुझे, तो हमें देना पड़ेगा उसे। अब वो कितना बोलेगा हमें पहले ही पता चल गया वो इतना बोलने वाला है। अब से हम पता क्या करेंगे, हम जाएंगे नहीं डीसी करंट के पास, हम अपने एसी करंट से पूछेंगे कि आपका हिसाब किताब क्या है। एसी करंट बोलेगा मेरी वैल्यू होती है भैया two sine of three T, ये मेरा आंसर है, ये इस तरह से डिफाइन हूँ मैं, वो बोलता है। मैं समझ गया यार कितना करंट देना, कितना, कितना, कितना I R M S कितना है इसका, तुरंत समझ गया मैं। मुझे कुछ नहीं करना, ये जो आई नॉट है इसको डिवाइड कर देना रूट टू से, रूट टू ही इस बार root two by two, root two मतलब two by root two, root two ही आएगा। तो इसलिए मैं समझ गया कि मुझे इसका मतलब मेरा I R M S इतना है। आपको समझ में आई होगी यार बात, बात समझना जरूरी है, होता रहे टाइम हमारा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं।
सेटअप भी बंद बंद हो जाता है बीच में, ऐसा ना हो। स्टूडेंट्स अब एक इंटरेस्टिंग टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं। अब हमें पढ़ना है कि अगर हम एसी सर्किट के अंदर प्योर रेजिस्टेंस को रखें, प्योर रजिस्टर को रखें, प्योर इंडक्टर को रखें या फिर प्योर कैपेसिटर को रखें, क्या होगा? तीन केस। उसके बाद तीनों को एक साथ रख दें, अगर एक सर्किट बना दें एल सी और आर तीनों का, तो क्या होगा? ये बहुत इंपॉर्टेंट केसेस हैं, हमें पढ़ने हैं, बहुत ईजी हैं, असल में बहुत ईजी हैं। देखो मैं बताता हूँ क्या है। सिंपल सा पहला केस ये है कि अगर हमारे पास एक रजिस्टर है और हमने इस रजिस्टर को रख दिया किसी एसी सर्किट में, एसी सर्किट का सिंबल ऐसा होगा, ये रजिस्टर है, सिंपल सी बात मानो कि आपने स्विच ऑन कर दिया, आपके घर में एसी करंट आ रहा है, स्विच ऑन कर दिया, आपने बल्ब जलाया, बल्ब एक रजिस्टर है, बस इतना ही काम, प्योर बल्ब है यहाँ पे और कुछ नहीं है, यानी प्योर रजिस्टर है। इस समय इसका वोल्टेज जो होगा वो E is equal to E naught sine omega T type का होगा। हम जानते हैं ऐसा क्यों होगा, ये एक अल्टरनेटिंग वोल्टेज है। अब हम इतना करने वाले हैं मात्र कि हम देखने वाले हैं कि करस्पॉन्डिंग आई कितना होगा, बस यही करेंगे। तो हम कुछ नहीं करेंगे, हम बोलेंगे according to the Ohm's law I is equal to V by R होता है, वी मतलब पोटेंशियल, वो ई है, एक ही बात है। ई की वैल्यू रख देंगे E naught sine of omega T आएगी, उसके बाद हम आर को रखेंगे अपॉन में, ऐसा दिखेगा। अब मुझे बताओ ई नॉट क्या है, कांस्टेंट, are क्या है, कांस्टेंट, क्योंकि रजिस्टर फिक्स है, ई not fix है। ई नॉट क्यों फिक्स है सर? क्योंकि ना अगर आपके पास मान लेते हैं कि इस तरह का ई एम एफ है, ई एम एफ बन रहा है, तो ये जो ई not value आई ये एक बारी में फिक्स हो गई तो हो गई ना। ई नॉट अगर पाँच है, आपकी मैक्सिमम वैल्यू पाँच वोल्ट है, तो बदलेगी थोड़ा ना, तो इसीलिए फिक्स है। तो ई नॉट अपॉन are, तो this is something like V upon R, तो किसके इक्वल होता है, आई के, तो आई की जगह क्या होना चाहिए, आई नॉट, तो साइन ओमेगा टी। इस तरीके से my dear आपका ही बना। अगर आप कंपेरिजन करो टू का और वन का, तो आप बहुत आसानी से बोल सकते हो कि ये दोनों के दोनों सेम फेज में है, सबसे पहली बात, क्योंकि साइन का जो आर्ग्यूमेंट है वही इसका भी आर्ग्यूमेंट है, तो दोनों के दोनों सेम फेज में। इसका मतलब अगर इस फेज, इस डायरेक्शन में ई है तो उसी डायरेक्शन में आई भी है, बस इनके छोटे और बड़े होने का फर्क यहाँ से आ जाएगा कि किसका ये बड़ा है, पीक वैल्यू किसकी ज़्यादा बड़ी है। जैसे मैं ये कहना चाह रहा हूँ, अगर इसको हम फेजर डायग्राम बना रहे वगैरह वगैरह बना दिया हमने नीचे पे, और इधर देखो बाकी, ये अगर मान लेते हैं, मैं बोल रहा हूँ कि एक बारी के लिए मैंने बोला कि ये आई है, यानी I is equal to I naught sine omega T है एक बारी के लिए, तो उसी इंस्टेंट पे मुझे ई अगर निकालना है, मतलब देखना है, तो वो भी क्योंकि सेम फेज में, इसीलिए सेम ऊंचाई तक, मतलब सेम टाइम पे ऊंचाई में जाएगा जब वो जाएगा, और सेम टाइम पे जीरो होगा जब वो होगा। सेम फेज में होने का मतलब ही यही होता है कि वो सेम टाइम पर अपना क्रेस्ट पाएँ, सेम टाइम पे अपना ट्रॉफ पाएँ, सेम फेज के साथ चलें। उनका सेम होना बराबर जरूरी नहीं है, क्योंकि वो डिपेंड करेगा कि उनकी पीक वैल्यूज़ कहाँ पे जा रही है उसके अकॉर्डिंग। तो ये ऊपर वाला ई को रिप्रेजेंट कर रहा है। तो इस तरह का ग्राफ कुछ कुछ बनेगा हमारा जब हम प्योर रजिस्टर को रखते हैं। इसी को फेयर वर्क आप यहाँ पे देख लेना, आराम से पढ़ लेना सारी बातें। आपको दिख रहा होगा सेम फेज में वो जा रहे हैं, छोटा या बड़ा होना, ऊपर कौन होगा नीचे कौन होगा, डिपेंड करेगा कि किसका क्या बड़ा है। इन्होंने दिखा रखा है इस बार ब्लू वाले को ऊपर मान रहे हैं, यानी ई नॉट को ऊपर मान, ई को ऊपर मान रहे हैं, इसीलिए यहाँ भी इनका ई नॉट ऊपर ही जाएगा ऑब्वियसली। ठीक है, ये एक सिंपल सा केस था, हमने कर लिया। दूसरा केस आएगा प्योर इंडक्टर का, ध्यान से देखना क्योंकि इंपॉर्टेंट है, ध्यान से देखना प्लीज़, ध्यान से देखो। ये एक इंडक्टर है, यहाँ पर। और यहाँ पे क्या है, एक फिर से एसी सर्किट है। डायरेक्ट रिजल्ट सुन लो क्या होता है। E is equal to E naught sine of omega T. फिर से हमारे पास इतना हमने वोल्टेज लगाया, इस बार ये इंडक्टर है। इस बार क्या होता है आपका, मैं आपको बता देता हूँ कि होता क्या है। इंडक्टर के केस में आपका जो पोटेंशियल रहता है, यानी कि पोटेंशियल नहीं ई जिस जो रहता है वो लीड करता है पाई बाई टू से करंट को, यानी करंट बाद में आता है, वोल्टेज पहले चले जाता है, यानी करंट और वोल्टेज के बीच में पाई बाई टू का फेज डिफरेंस है। और लीड कौन करता है, ई लीड करता है, यानी पोटेंशियल लीड करता है, और करंट लैग करता है। लैग करने का मतलब पीछे रहता है। अगर हम इसको डायग्राम में बनाने की कोशिश करें आपको समझाने के लिए, तो मैं आपको समझा भी सकता हूँ बहुत आसानी से। इधर देखो, यानी कि अगर ये इस तरह का ग्राफ, आपकी मर्जी, आप क्या कहना चाह रहे हो उसे, आप चाहो आई का कह लो चाहे ई का कह लो, किसी भी एक का कह लेते हैं। मान लेते हैं मैंने इसे कह दिया, आ, कह लेते हैं, चलो आई का ही कह लेते हैं, मैंने सोचा नहीं है, मैंने जो मैंने आया बोल दिया, आई का कह लेते हैं। अब ई कैसा होगा फिर सर, क्योंकि मैं कह रहा हूँ आई लैग कर रहा है तो ई लीड कर रहा है, यानी ई पाई बाई टू से आगे होगा। आप जानते हैं ग्राफ कैसा होगा ई का, ई पाई बाई टू से आगे है ना, ई होगा इस तरह का, इस तरह का। ये मैंने थोड़ा रफ बनाया, थोड़े बहुत एरर्स मेरे होंगे, लेकिन मैं जो बात समझाना चाह रहा हूँ वो समझना। यानी ये इससे पाई बाई टू आगे है, ये पीछे वाले से, यानी वाइट वाला आगे चल रहा है और वाइट वाला हंड्रेड परसेंट ई का ग्राफ है। फिर ई इक्वल टू ई ये ऐसा दिखेगा। अभी मैं और फेयर करूंगा, ये मैंने रफ बोला अभी आपको, शायद आपको देखने में दिख रहा होगा कि वो पाई बाई टू आगे भाग जा रहा है उससे, क्योंकि जब ये यहाँ पे जीरो पे है तो वो पाई बाई टू पे है, और जब ये येलो वाला पाई बाई टू पे है तो फिर उसको कायदे से पाई पे पहुंच जाना चाहिए, तो ग्राफ थोड़ा सा ठीक से बनेगा। अभी मैंने रफ बना रखा है, मैंने आपको डायरेक्ट रिजल्ट बता दिया। अब आपके मन में ना एक क्वेश्चन आना चाहिए, अगर आप सच्चे लवर हो फिजिक्स के, अगर मैं सर कैसे हुआ यार, बता दो ना प्लीज़ यार कैसे हुआ, पेपर ऊपर देख लेंगे बाद में तो मैं बताऊंगा आपको, तब तो मज़ा आए। नहीं आया तो आप डायरेक्ट ना आगे बढ़ जाओ, अगर आपको लगता है इतने में हमारा काम बन जाता है, कौन आगे कौन। अच्छा इसको याद भी कर सकते हैं हम, याद करने के लिए क्या तरीका है कि हम बात करें इंडक्टर की, और इंडक्टर के लिए हम इसमें एक तरीका बना सकते हैं, आई I P L देखा होगा आपने, वो इंडक्टर में पोटेंशियल लीड करेगा, तो ये याद रहता है इससे। इंडक्टर के केस में पोटेंशियल लीड करेगा, इसलिए पोटेंशियल को लीड कराया। समझ में आ रही है बात। अब देखो हुआ कैसे, थोड़ा सा इस पर एक बार डिस्कशन हो जाए, फिर मैं दोबारा से ग्राफ बनाऊंगा आपको और वो और अच्छे समझ में आ जाएगा। ये तो मैंने रफ बनाया था, ठीक है, ये मैंने जो लिखा हुआ है बात के लिए ठीक रहेगा चेक करने के लिए अपने को। देखो आप मुझे बताओ, इस बार प्रॉब्लम बताएं क्या है, पिछली बार इजीनेस क्या थी हमारे लिए। पिछली बार इस बात की ईज थी कि हमें ना डायरेक्ट पोटेंशियल और रेजिस्टेंस में रिलेशन पता था, यानी इस ई में और इस आर में बहुत फंडामेंटल रिलेशन पता था जो कि ओम्स लॉ था। इस बार भी काश के अगर ऐसा होता कि जैसे रेजिस्टेंस होता है ना, इंडक्टर में इंडक्टेंस होता है जिसे एल से रिप्रेजेंट करते हैं, क्या होता है अभी बताऊंगा थोड़ी देर बाद बता देता हूँ। तो ये ई और एल में भी डायरेक्ट रिलेशन पता होता तो मजा आ जाता। मैं आपको बताऊं, E is equal to L D I by D T होता है, अगर आप इस बार ई की वैल्यू रखोगे फिर से E naught sine omega t L d I by d t, आप क्या बोलोगे, E naught sine of omega t, देखते हुए चलो, upon L is equal to D I. If I am integrating both of the sides, D I का इंटीग्रेशन क्या होगा, आई, ई नॉट कांस्टेंट है बाहर, एल कांस्टेंट है बाहर, इंटीग्रेशन करना है साइन ओमेगा टी का, इंटीग्रेशन करना है साइन ओमेगा टी का, बस देखते हुए चलो। मेरे पास क्या निकला, I is equal to E naught upon L, sine omega t का इंटीग्रेशन क्या होता है dear, cos omega t, negative के साथ भूलना मत, और ओमेगा रखना भी बिल्कुल मत भूलना नीचे, ये मैं बताता हुआ आ रहा हूँ तब से। I is equal to negative का E naught upon omega L cos omega t बना, बना हमारे पास। मज़ा नहीं आया, पूछो क्यों, क्योंकि सर ऊपर ना जो हमारा ई है ना वो साइन का फंक्शन है, जो आपका रिजल्ट आया ना, आप एक बारी के लिए बोल लो कि ये ई नॉट है, ये वाले को नीचे कह दो कि ये कुछ तो है ई नॉट अपॉन समथिंग, यानी पोटेंशियल अपॉन समथिंग। तो क्या होता है सर, आई तो पोटेंशियल अपॉन रेजिस्टेंस होता है, तो this is acting like resistance, इसको हम थोड़ी देर के लिए एक्स एल कह दे रहे हैं भले, लेकिन this thing is acting like a resistance, लेकिन हम रेजिस्टेंस नहीं कह सकते इसे, यानी ये भी वही फैक्टर जो करंट को रेजिस्ट करेगा, लेकिन ये इंडक्टर के केस में इसलिए इसे कुछ नया नाम देंगे, रिएक्टेंस वगैरह हम इसे बोलेंगे, इंडक्टिव रिएक्टेंस। तो आप समझ रहे हो कौन है, क्यों कंपैरिजन से हम बोल पा रहे हैं, क्योंकि हमें पता है I is equal to I time something होना चाहिए ना यार। अब ये आई कब बनेगा, जब ये we by are होगा, और ये वी तो है ऊपर वाला, लेकिन ये आर नहीं है, तो ये आर टाइप का ही कुछ है, इसलिए हम ऐसा कह रहे हैं। अब एक प्रॉब्लम क्या आ गई सर, बाकी तो सब कुछ ठीक था, लेकिन ये कॉस का फंक्शन है, तो ऐसा करते हैं सर साइन का बना देते हैं। अब इधर देखो, अब एक छोटा सा फॉर्मूला, अगर हम क्लास इलेवंथ में ट्रिग्नोमेट्री पढ़ा, मैं हमेशा कहता हूँ मेडिकल स्टूडेंट्स को, अगर आप बायो के हैं, मैथ्स के तो आता होगा उन्हें, उसमें तो बोलने की राय नहीं है, इसलिए मैं कहता हूँ ट्रिग्नोमेट्री और स्ट्रेट लाइन दो काम हमेशा कर लिया करो, फिजिक्स में कभी प्रॉब्लम नहीं आएगी मैथ्स पढ़ते समय, ठीक है। मैंने सब पढ़ा रखा है ये चीज़ें। इधर देखो, मैं चाहता हूँ कॉस साइन में बदले, इवन मैं चाहता हूँ नेगेटिव भी हट जाए, तो देखो मुझे पता है साइन ऑफ, uh, क्या मैं लगाऊँ फंडा, मैं अगर बोलूँ साइन ऑफ, देखो जरा इधर, sine of omega t minus pi by two अगर मैं बोलूँ, देखो समझना जरा इस बात को, साइन नाइन्टी माइनस थीटा अगर मैं बोलता हूँ तो कितना होगा, सोचो जनरल नॉलेज से, सर कॉस थीटा होना चाहिए। अच्छा एक काम करूँ, साइन ऑफ, सर मैं नेगेटिव को कॉमन ले लूँ तो क्या बचेगा, omega t minus pi by two. अब इसमें प्योर मैथमेटिक्स आ गया है, अब मैं, मैं, मैं भी नहीं रुक सकता अब इसमें। साइन नेगेटिव थीटा कितना होता है, नेगेटिव का साइन थीटा, यानी ये हो गया ऐसा। अब क्या कहना चाहते हो सर? सर मैं कहना चाहता हूँ कि नेगेटिव को उधर गिफ्ट कर दो, तो नेगेटिव कॉस ओमेगा टी को मैं साइन के टर्म्स में ऐसा लिख सकता हूँ, क्या, sine of omega t minus pi by two ये लिख सकता हूँ, और आई नॉट को आगे से ले लो। आई नॉट क्या हो गया, आई नॉट सर वो ई नॉट अपॉन एक्स एल हो गया, और नेगेटिव का हिसाब किताब हमने ऊपर कर लिया। अब अगर आप रिलेट करोगे वन को और टू को तो आप पाओगे कि हाँ ठीक ठाक बैठ रही है सिचुएशन, दिख रही होगी आपको कि जो इक्वेशन वन है और इक्वेशन टू आपको नजर आ रही होगी, ये एक जैसे मैच कर रहे हैं, क्योंकि साइन का फंक्शन है भी साइन का फंक्शन, लेकिन इसका आर्ग्यूमेंट कितना है ओमेगा टी, इसका आर्ग्यूमेंट कितना है omega t minus half pi by two. दोनों में फ़र्क देख रहे हो, आई वाला कह रहा है कि ओमेगा उसके उससे मैं पाई बाई टू पीछे चलूँगा, और वही मैंने आपको पहले कहा था, देखो आई वाला कह रहा है मैं उससे पाई बाई टू पीछे चलूँगा, ये प्रॉब्लम दे सकता है सिर्फ उनको जिनको इन चीज़ों में हाथ साफ नहीं होता, तो देख लो फिर यहाँ से सेटिंग करके कुछ, वरना ट्रिग्नोमेट्री पढ़ना पड़ेगा, वो मुझे लगता है थोड़ा लंबा सौदा हो जाएगा वैसे अभी के टाइम पे, इसलिए कहता हूँ यार पहले से पढ़ लिया करो ट्रिग्नोमेट्री और स्ट्रेट लाइन। कुछ भी रटी हुई चीज़ में बिल्कुल नहीं है, मेरा यकीन मानो बिल्कुल रटी हुई चीज़ नहीं है। आपके मन में कुछ डाउट आ सकते हैं, मैं सॉल्व करता हूँ। आपके मन में एक डाउट बताऊँ क्या होगा, सर ये जो कॉस थीटा है ना, इसे तो आप डायरेक्ट साइन नाइन्टी माइनस थीटा बोल सकते थे, साइन के टर्म्स में लाना, हाँ सही कह रहे हो आप भी, आप ऐसा बोल सकते थे साइन, वही मैंने किया है असल में। मैंने देखो कॉस को क्या लिखा, साइन नाइन्टी माइनस थीटा लिख दिया, उस नेगेटिव को अंदर इंट्रोड्यूस करा और वही चीज़ बनी है, तो वो भी वही किया है मैंने असल में। लेकिन अगले वाला जो मैं करूँगा उसमें आप देखना क्या होगा। I think आपको समझ में आ गया होगा। और अगर आप ऑब्जर्व करो, करोगे क्या, चलो कर लो यार, कर लो, ठीक है कर लो, एक बार ऑब्जर्व कर लेते हैं। देखो जरा, देखो एक बार ऑब्जर्व कर लेते हैं यार, इतना ऐसा भी थोड़ा है कि कोई दिक्कत हो रही बहुत ज़्यादा। ई इज इक्वल टू कितना है, E naught sine omega T आया था ना पीछे के केस में, ध्यान से देखो। I is equal to हमने कितना किया कैलकुलेशन वगैरह से, sine of omega T minus pi by two, और हमने यहाँ से क्या कहा कि हमारा आई जो है वो पाई बाय टू लैग कर रहा है। डेरिवेशन करने की बात आएगी तो मैं करा रहा हूँ, अदरवाइज आप देख लेना अपने हिसाब से, आप जो भी जैसे भी कर रहे हो, ठीक है। अच्छा अगर ना कोई मुझे कह रहा है यार ग्राफ बना के दिखा सकते हो क्या प्रणव, मैंने कहा सर दिखा तो सकता हूँ मैं, अगर आप देखना चाहो तो। देखो क्योंकि इनमें तो मुझे बहुत मजा आता है ग्राफ में। साइन ऑफ नेगेटिव कॉमन ले लिया और मेरे पास बचा pi by two minus omega T, वापस रिटर्न कर रहा हूँ जैसे आया था। अब देखो साइन नेगेटिव ऑफ थीटा होता है, नेगेटिव का साइन थीटा। अब ये चीज़ें मैं प्योर मैथमेटिक्स लग रहा है, लेकिन मुझे चीज़ें दिखाना जरूरी है आप लोगों को, क्योंकि आप में से कोई ऐसा होगा जो सच में पढ़ता होगा, मेरी बातें जो मैं बोलता हूँ सुनता होगा, तो उसको फ़ायदा होना चाहिए। साइन नाइन्टी माइनस थीटा कितना होता है, कॉस थीटा। अब आप कुछ मत करो सर, एक काम तो कर सकते हो, इन दो का ग्राफ बन सकता है आराम से, क्योंकि मुझे साइन का भी और कॉस का भी ग्राफ बनाना आता है। देखो मैं बताता हूँ, साइन का बता देता हूँ, मैंने बताया ही था आपको साइन का कैसे बनता है। साइन ऐसे बनता है, तो तो इसमें कहीं ना कहीं इसको मैं अगर ई नॉट लिख दूँ तो मुझे क्लियरिटी हो गई कि E equal to E naught sine omega T का ग्राफ बन गया। इसको कैसे बनाओगे सर, कॉस का। देखो कॉस का कैसे होता है, कॉस की शुरुआत होगी यहाँ से ऊपर से। अब वो ज़रूरी नहीं है कि ई नॉट से ही होगी, क्योंकि ई नॉट और आई नॉट में फ़र्क है, मान लेते हैं यहाँ से होगी, वो यहाँ से नीचे गिरेगा ऐसे। कॉस का ग्राफ क्या होना चाहिए, कॉस का ग्राफ होना चाहिए ऐसा, ये कॉस का ग्राफ होता है, लेकिन ये निगेटिव का कॉस है। निगेटिव कॉस में वक्त जज्बात सब बदल जाते हैं, हवा भी नहीं लगती। यानी ये चीज़ जो आपको दिख रहा होगा ना, ये इसका जस्ट अपोजिट कर दो, रिवर्स ले लो, मिरर इमेज ले लो, यानी ये ऊपर से ऐसे हो जाएगा, ये ऐसा हो जाएगा, यानी कि इस तरह का कुछ ग्राफ बनेगा, ऐसे दिखेगा ये दिखने में। आ, देखते हैं इन्होंने कैसे, देखो उन्होंने भी ऐसे बना रखा, मैंने सोच के नहीं बनाया था, मैं तो अपने ऐसे ही बना रहा था, लेकिन ये बना ऐसे, लेकिन मैंने आपको लॉजिक भी बता दिया कैसे होगा, ठीक है। मैं तो कुछ दूसरा सोच के बना रहा था वैसे, लेकिन वो बना, फिर मुझे लगा अटपटा सा है, मैंने बोला देख लेते हैं, तो वही निकला, ठीक है। कोई खास ज़रूरत नहीं है इतना कुछ करने की, आपको लोचों में पढ़ने की इतना ज़रूरत नहीं है। इसमें बस एक जो चीज़ आपको दिखाई दे रही होगी, बस वो इतना ही दिखना चाहिए पाई बाई टू से एक आगे भाग रहा है। देखो इनमें ना जो भी आगे भाग रहा है वो पक्का कंडक्टर इंडक्टर होगा, इस बारी में करंट छूट रहा होगा, करंट छूट रहा होगा पीछे, एक आगे भाग रहा होगा, बस यही फ़र्क है। क्योंकि इंडक्टर के केस में आपने क्या देखा, कौन लीड करता है, इंडक्टर के केस में पोटेंशियल लीड करता है, तो पोटेंशियल लीड कर रहा होगा, पोटेंशियल आगे जा रहा होगा, बस वही होता है, ठीक है। अभी दूसरा ग्राफ, अच्छा इसमें फेजर डायग्राम से भी समझ लो। देखो फेजर डायग्राम से बहुत क्लैरिटी है यार, ये इतना बड़ा प्रॉब्लम आ गया ना, अभी पेन चलेगा क्या? Thank God यार चल गया, वरना मुझे वीडियो ना दोबारा से बनाना पड़ता। Thank God. वैसे भी आपको पता है एक दो बार ऐसा हो चुका है, इतनी दिक्कतें होती हैं आपके लिए, भले ही दो घंटे का वीडियो होगा, लेकिन तीन बज गया लिटरली, पता नहीं कब शुरू किया था मैंने। चक्कर ही है ना कि वीडियो बीच में पॉज वगैरह हो जाते हैं कभी कभी। चलो खैर, पोटेंशियल लीड करता है, दिख रहा है क्या पोटेंशियल लीड करता है, करंट दिख रहा है क्या, दोनों के बीच में एंगल कितना है, पाई बाई टू, बस ये इतना ही था। सर ये तीसरा वाला ना बहुत इंटरेस्टिंग है, अगर आप मेरा थोड़ा साथ दो तो, क्योंकि मुझे क्या अब लास्ट करना है कैपेसिटर के साथ। कैपेसिटर के साथ सेम काम करेंगे। देखो कैपेसिटर रखा रखा, फिर से एसी करंट लगाया, लगाया sir, E is equal to E naught sine omega T लिखा, लिखा sir, E is equal to E naught sine omega T. अब कैपेसिटर है, अब आपको खुद सोचो, इससे पहले आपको ई के बीच में और आर के बीच में रिलेशन चाहिए था, आपने ओम्स लॉ ने आपकी हेल्प करी। अरे यार मैंने बातें बातें में वैसे आपको ये नहीं बताया ना शायद, ये हो गया ख़राब अब, इसका दिमाग हो गया ख़राब अब, ये मेरे सिस्टम का, ये मैंने आपको वैसे बातें बातों में ना ये स्किप कर दिया शायद, ये कैसे आया, देखो यार ये कैसे आता है, इसको ही बता देता हूँ थोड़ा सा। देखो क्या होता है ना कि इधर ही देख लो उस चीज़ को। देखो क्या होता है कि जैसे जैसे आप ना किसी सिस्टम, कंडक्टर है आपके पास, में करंट फ्लो कर रहा है, करंट फ्लो कर रहा है, जब इसमें करंट फ्लो करता है ना, इसके चारों तरफ मैग्नेटिक फील्ड आता है, magnetic effect of electric current कहते हैं इसे। जैसे जैसे करंट फ्लो करोगे वैसे वैसे मैग्नेटिक फील्ड आएगा, यानी जैसे जैसे करंट फ्लो करोगे मैग्नेटिक फील्ड आएगा, मैग्नेटिक फील्ड आएगा तो मैग्नेटिक लाइन आएगी, मैग्नेटिक लाइन को ही हम फ्लक्स कहते हैं। अब सोचो कि करंट बदल रहा है, करंट अगर बदलेगा तो मैग्नेटिक फील्ड भी बदलेगा, मैग्नेटिक फील्ड लाइन भी बदलेगी और मैग्नेटिक फ्लक्स भी बदलेगा। इसका मतलब क्या हुआ कि मैग्नेटिक फ्लक्स जो सबसे पहली बात है कि वो डायरेक्टली डिपेंड करता है आई पे, क्योंकि आई बढ़ेगा तो मैग्नेटिक फील्ड बढ़ेगा, मैग्नेटिक फील्ड लाइन बढ़ेगी, मैग्नेटिक फ्लक्स बढ़ेगा। आई घटेगा तो मैग्नेटिक फील्ड कम होगा, मैग्नेटिक लाइन कम होगी, मैग्नेटिक फ्लक्स कम होगा। यानी कुल मिला के फ्लक्स जो है वो आई के डायरेक्ट प्रोपोर्शन में है। यहीं से हम बोलते हैं कि प्रोपोर्शनैलिटी हटा के एल, तो एक तो समझ में आया वो एल कहाँ से आया, इंडक्टेंस का, ठीक है। दूसरी बात, अब देखो एक बड़ा अच्छा फंडा है कि जब आपने आई को चेंज करा, जैसे कि इस केस में होगा alternating current में एसी में, तो आई चेंज होगा तो क्या होगा सर, मैग्नेटिक फील्ड चेंज होगा। मैग्नेटिक फील्ड चेंज होगा तो क्या होगा सर, फ्लक्स चेंज होगा। और जैसे ही फ्लक्स चेंज होता है एक फिनोमिना होता है, उसे कहते हैं इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन। जैसे ही फ्लक्स चेंज होता है इस कॉइल के में एक ईएमएफ इंड्यूस हो जाता है, ईएमएफ इंड्यूस हो जाता है, और वो ईएमएफ किसके इक्वल होता है, जितना फ्लक्स में चेंज हुआ उतना ही ईएमएफ हो जाता है। समझ रहे हो मेरी बात को? तो उस हिसाब से E is equal to d phi by D T में हम d by D T of phi के प्लेस पे क्या लिखेंगे, एल आई। एल क्योंकि कांस्टेंट है, खुद देखो प्रोपोर्शनैलिटी का कांस्टेंट है, तो एल बाहर आएगा, E is equal to L D I by D T बनेगा। और वो मैंने क्यों लिखा आपको समझ में आ रहा होगा, E is equal to L D I by D T क्यों लिखा। अगर आप ये डायरेक्टली थोड़ा याद रख पा रहे हो तो रख लेते हो, तो आपके बहुत सारे कैलकुलेशन बच जाएंगे वो जो पीछे किए मैंने, बाकी आपकी मर्जी। अब मैं क्यों बताना चाह रहा था ये, मैं, आ, मैं इसलिए बोलना चाह रहा हूँ ना कि पहले केस में तो ई और आर डायरेक्ट मिल गए, तो आपने डायरेक्ट बोल लिया कि यार I is equal to V by R से आपने डायरेक्टली रिलेशन का यूज़ कर लिया था और बहुत आसानी से हुआ पहला। दूसरे में अगर याद नहीं रहता तो दिक्कत होती, वरना हमें भी उसमें ई और एल के बीच में रिलेशन चाहिए था, हमने निकाल ही लिया वो अल्टीमेटली, हमने बोला E is equal to L D I by D T, जो अभी जस्ट निकाला। अब तीसरा सोचो क्या चाहिए होगा, ई के और सी के बीच में रिलेशन चाहिए होगा, है हमारे पास, क्योंकि सी की प्रॉपर डेफिनेशन क्या कहती है, अगर आपने कैपेसिटेंस थोड़ा सा पढ़ा हुआ तो वो कहता है कि जैसे जैसे किसी उसमें चार्ज बढ़ाते रहते हैं उसका पोटेंशियल बढ़ता रहता है। मैंने इसे वाटर टैंक मॉडल की हेल्प से समझाया रहता है आपको। जैसे हम किसी टैंक पर पानी डालते रहते हैं तो उसका लेवल बढ़ता रहता है ना, तो पानी मतलब चार्ज है, लेवल मतलब पोटेंशियल है। तो जैसे जैसे हम चार्ज बढ़ाते रहते हैं वैसे वैसे चीज़ का पोटेंशियल बढ़ता रहता है, बस वही चीज़ ये बोलता है। तो यहाँ से भी Q is equal to constant आता है, वो भी सी है। तो कुल मिला के आपको समझ में आ गया Q is equal to C V, V मतलब कौन है यहाँ का, कुछ और नहीं, ई है। तो कुल मिला के आपको एक रिलेशन यहाँ पर भी मिल गया कि E is equal to Q by C type का रिलेशन आपको यहाँ पर भी मिल चुका है। शायद आप मेरी बातें समझ पा रहे होंगे। E is equal to Q by C type का रिलेशन आपको यहाँ भी मिल चुका है। बोलो नहीं मिला, बस यही है यार, क्योंकि C Q, Q is equal to C V होता है ना, बस हमने इसकी हेल्प ली है। बस यहाँ पे वी को हम किससे रिप्लेस कर रहे हैं, ई से। तो हमें एक सी के और ई के बीच में रिलेशन मिल गया जो हमें चाहिए ही था, तभी हम काम कर पाएंगे। तो मैं कह सकता हूँ कि यार Q is equal to C E हो गया, बस मैं कह सकता हूँ Q is equal to C of E naught sine of omega T हो गया। मैं कह सकता हूँ कि Q upon C is equal to E naught sine of omega T type का हो गया। क्या आप मेरी बातचीत समझ पा रहे हैं? मुझे क्या निकालना है सर, मुझे तो आई निकालना है, क्योंकि मुझे जब भी ये दिया है मैं आई निकाल रहा हूँ ना हमेशा, तो आई निकालना है। आई का क्यू का कुछ रिश्ता होता है सर? बिल्कुल होता है। इवन मुझे ये लाइन लिखने की ज़रूरत भी नहीं है, क्योंकि मुझे डायरेक्ट पता है आई और क्यू का रिश्ता क्या होता है। आई कैसे निकलेगा, अगर आप क्यू का डेरिवेटिव लोगे तो D Q by D T से निकलेगा। तो बस आई निकालने के लिए काम शुरू कर दो, इसका डेरिवेटिव ले लो, सी कॉमन है बाहर रहेगा, ई not constant है बाहर रहेगा, but derivative of sine omega T, please ध्यान से, कॉस ओमेगा टी, लेकिन ओमेगा इस बार डेरिवेटिव दे रहे हैं इसलिए ऊपर आएगा, और नेगेटिव नहीं आता इसमें, डेरिवेटिव है, इसलिए आई बचा। उसके बाद हमारे पास ये जो जो चीज़ें बच गई मैं लिख देता हूँ, क्या क्या बचा सर, सी बचा, ओमेगा बचा, ई नॉट बचा, कॉस ओमेगा टी बचा। अब ध्यान से देखो, I is equal to क्या होना चाहिए sir, I naught into cos sine something जो भी हो। अब इसमें दिक्कत क्या हो रही है ना कि ये तो वी है, तो इसके अपॉन में आर कहाँ गया पिछली बार की तरह, तो सर इसको ऐसा लिख सकते हैं कि हम I is equal to E naught upon one upon omega C, क्योंकि वो बात ले दे के वही है, वो ऊपर चल जाएगा। लेकिन इससे फील क्या हो गया कि I is equal to potential upon something, तो क्योंकि I is equal to V by R होता है, तो इस बार वी तो मिल गया हमें ऊपर ई, तो ये जरूर रेजिस्टेंस की तरह बिहेव कर रहा होगा। रेजिस्टेंस बोलेंगे नहीं इसे, रिएक्टेंस बोलेंगे कैपेसिटर का, तो कैपेसिटिव रिएक्टेंस है ये, ठीक है। और बाकी हमारे पास बच गया कॉस ओमेगा टी। सर इतना भी काम आपने बहुत अच्छा कर दिया, बस आप ध्यान रखो कि इसको एक नया नाम दे, इतना इतना लंबा लिखने से एक्स सी, जैसे इससे पहले वाले को एक्सएल दिया था, अभी डिस्कशन करना है उन पर। अभी कॉस ओमेगा टी। अब सर फिर से हम फंस रहे थोड़ा सा, क्यों? क्योंकि इक्वेशन वन और टू ना कंपेरेबल नहीं है, क्योंकि वो साइन का है वो कॉस का है, इन्हें चेंज करवा दो तुम थोड़ा कुछ काम कर सकते हैं। मैंने कहा कर लेते हैं लोग, थोड़ा चेंज करना है ना, फिर से ट्रिग्नोमेट्री की हेल्प लेनी पड़ेगी कॉस को साइन में, और इस बार कॉस को साइन में चेंज करना आसान है, ठीक है, देखते हैं। चलो सेकंड इक्वेशन को अगर आप देखोगे ध्यान से तो आप पाओगे कि I is equal to E naught upon X C, सो तो नहीं गए कहीं, कॉस थीटा को मैं बोल सकता हूँ साइन नाइन्टी माइनस थीटा, लेकिन प्रॉब्लम समझो, प्रॉब्लम समझो प्लीज़, क्योंकि आप साइन नाइन्टी माइनस थीटा अगर कहते हो ना तो प्रॉब्लम हो जाएगी, क्योंकि ओमेगा टी प्लस समथिंग या माइनस समथिंग होना चाहिए, ये उल्टा है, ओमेगा टी का नेचर चेंज कर दिया, गलत है, वो गलत हो गया। तो इसमें दूसरी ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटी लगेगी, I is equal to E naught upon X C. और आपको पता होना, पता नहीं अब होगा नहीं होगा, मैं बार बार इसलिए कहता हूँ ऐसा क्योंकि कई बार स्टूडेंट को नहीं होता इनका आइडिया, क्योंकि ढंग से नहीं पढ़ते जब मैं बोलता हूँ तो, लेकिन कई पढ़ते भी हैं। अगर आपको पता होगा कि कॉस थीटा को हम साइन नाइन्टी प्लस थीटा कह सकते हैं तो अब आपको दिक्कत नहीं होगी, क्योंकि इसमें ओमेगा टी का नेचर भी नहीं बदला और काम भी हो गया। अब sine of omega T, sine of omega T plus phi, अब एकदम समझ में आ गया कि इन दोनों में रिश्ता क्या है। इवन इसको आप आई नॉट कह सकते हो सिंपल, तो I is equal to I naught sine omega T plus pi by two, clearly कह रहा है कि उसका फेज अगर ओमेगा टी है तो इसका omega T plus pi by two, यानी आई इस बार पाई बाई टू से लीड कर रहा है। अब मैं इसको लास्ट में समझा देता हूँ ये कहना क्या चाह रहा है, वो ये कहना क्या चाह रहा है उसको लास्ट लाइन में लिख देता हूँ। यहाँ पे आपने क्या देखा, पीछे से I lead कर रहा है, यानी कि अगर इस बारी में यहाँ कहीं पे अगर ई है तो आई उसे लीड कर रहा होगा पाई बाई टू से। अपना अपना स्टाइल दिखाने का उन्होंने ऐसा दिखाया, कुल मिला के बात वही है, आई को लीड करवाना है बस, आई आगे जाना चाहिए बस, इतना ही मतलब है, ठीक है, पाई बाई टू से। और एक चीज़ और क्या समझ में आनी चाहिए मुझे, हम्म, वो भी मैंने आपको बता दिया। एक चीज़ मैं सोच रहा था बताने की, चलो ठीक है वो भी हो गया क्लियर। ग्राफ एक बार मैं अपने लेवल पे आपको बना के दिखा देता हूँ, ठीक है, अपने लेवल पे बना के दिखा देता हूँ ताकि आपको क्लियरिटी रहे। देखो इधर my dear, इधर देखो प्लीज़ ध्यान से देखो, E is equal to E naught sine of omega T, ये था हमने स्टार्टिंग माना था, हमारा क्या निकला है ना यार। अब मैं याद करना सिखा दूंगा आपको, याद कैसे रहता है क्योंकि कंफ्यूज हो जाते हैं बच्चे इसमें। आईपीएल तो याद हो गया होगा आपको, है ना। इसमें सी सी एल याद रख लो, सी सी एल अगर रख पा रहे हो तो। इसमें, इसमें क्या होता है, कैपेसिटर में करंट लीड करता है, ऐसे याद रहेगा आपको, कैपेसिटर में करंट लीड करता है, ऐसे हो सके तो याद कर सकते हो, वरना कोई बात नहीं, ठीक है। अब आप खुद समझो कि ये जो चीज़ थी ना, ये जो चीज़ अगर मैं ग्राफ बनाने की कोशिश कर रहा हूँ, साइन 90 प्लस थीटा मैंने क्या कहा था, कॉस थीटा था ना ये, तो ये, ये चीज़ थी। आप चाहो तो इन दोनों के ग्राफ बना के भी देख सकते हो, मैं बता देता हूँ आपको। ऐसे गेम खेलने हमें आने चाहिए ग्राफ वाले, आप कंफ्यूज ना हो रहे हो बस आप, ये दिक्कत हो, हो, है मुझे। लेकिन अब मैंने शुरू कर दिया तो यार अब मैं जो जो है वो बता रहा हूँ, ठीक है। साइन का ग्राफ कैसा होता है, ऐसा, तो ऊपर वाले को तो निपटा दिया हमने, क्योंकि ज़्यादा से ज़्यादा क्या हो गया, ये ई नॉट हो जाएगा और कुछ नहीं है। अब नीचे वाले की बारी है तो उसे वाइट कलर ले लेते हैं। ये कह रहा है कॉस का ग्राफ, सर कॉस का ग्राफ ना यहाँ से शुरू होता है। अब जरूरी नहीं है वो वहीं से शुरू हो जहाँ से ई नॉट लिखा हुआ, क्योंकि वो तो आई नॉट से शुरू होगा, तो आई नॉट कहीं ऊपर नीचे मान लो, नीचे भी हो सकता है ऊपर भी हो सकता है, डिपेंडिंग। लेकिन जो भी होगा कॉस का ग्राफ ऐसा होता है जैसे मैं बना रहा हूँ, ये होता है कॉस का ग्राफ ऐसा, ये दोनों ग्राफ ऐसे बने, यानी इस बारी में ये रिप्रेजेंट कर रहा है आई को, दिस इज रिप्रेजेंटिंग ई। अब देखो अगर मैं इसको पीछे थोड़ा एक्सटेंड करूँ ना, अब आपको एकदम समझ में आएगा देख के कौन लीड कर रहा है कौन लैग कर रहा है। देख के बोलो प्लीज़, देख के बोलो, सब भूल जाओ जितना मैंने बोला सब भूल जाओ, ध्यान से देखो कौन लीड कर रहा है। ये रेड वाले को देखो क्या क्या कर रहा है, पीछे से आ रहा है आगे से जा रहा है। जो ब्लू में हो चुकी घटना, कौन लीड कर रहा है इस बारे में या कौन लैग कर रहा है, ये देखना है हमें इस बारे में। वैसे आई को ल-, वो करना चाहिए ना लीड, क्या I lead कर रहा है हमारा, देखो ध्यान से, ई करंट को लीड करना चाहिए। हम्म, मुझे तो वैसे दिख रहा है मेरे ग्राफ में, तो मुझे पता नहीं क्यों करंट वो लीड करता हुआ दिख रहा है, लेकिन आप देख लेना उसे, ठीक है। जैसे ये ग्राफ है ना, करंट ही लीड कर रहा है वैसे ना, करंट ही लीड कर रहा है, लेकिन यार टू बी वेरी ऑनेस्ट मुझे पता नहीं क्यों अभी के लिए नहीं दिख रहा, और दिन तो दिखता है, मुझे अभी पता नहीं क्यों नहीं दिख पा रहा कि करंट लीड कर रहा है। वैसे करंट कर रहा है क्या लीड? अच्छा हाँ हाँ हाँ, करंट लीड कर रहा है, ऑब्वियसली करंट लीड कर रहा है, ऑब्वियसली लीड कर रहा है। मैं पीछे से कंपेयर कर रहा था, आप इधर देखो ना, ये मैं इसको भूल जा रहा हूँ पता नहीं क्यों, ये तो पूरा इस, इसी का पार्ट है ना। ये जहाँ पे वाइट अभी पहुंचा वो ब्लू वाला उसके पीछे से पहुंचेगा अभी। आप पीछे के हिस्से को मत देखो, इसको मत देखो, आप, आप देखो कि जो वाइट वाला अभी जहाँ पहुंच रहा है उसके बाद ब्लू वाला उसको फॉलो कर रहा है, बस ये चीज़ है। और बाकी मैंने सी सी एल और I P L आपको बता दिया, उससे मेन बात फंडे ध्यान रखो, क्योंकि क्वेश्चन यहीं से बनेगा मेन, एक एक दो दो मार्क्स का, कि इंडक्टर के केस में कौन लीड करता है, कैपेसिटर के केस में कौन लीड करता है। 3 मार्क्स के 4 मार्क्स के क्वेश्चन अगर आ गए तो उनका डेरिवेशन आ जाएंगे जो आप कर लोगे, ठीक है। अब देखो प्लीज़ एक छोटी सी बात सुनना, हमने कुछ छोटे छोटे टर्म डिस्कस किए अभी, जिनके नाम क्या थे मैं आपको बताता हूँ। मैंने भी रास्ते में ना आपके साथ एक दो टर्म यूज़ करे, जैसे मैंने एक टर्म का लिखा नाम एक्सएल, वो कुछ और नहीं था ओमेगा एल था, आप पीछे जाके देखना।
ठीक है, एक टर्म आया था एक्स सी जिसको मैंने वन अपॉन ओमेगा सी को कहा था, आप प्लीज़ देखेंगे पीछे जाके, ठीक है। इसको अगर हम थोड़ा इन टर्म्स ऑफ फ्रीक्वेंसी लिखें तो ओमेगा इज इक्वल टू कितना बताया था मैंने आपको, देखो इधर ही लिख देता हूँ, टू पाई बाई टी होता है ना, ठीक है। तो ऐसे करके ओमेगा इज इक्वल टू कितना होता है, two pi by T into C. आप देखोगे two pi one upon T को आप क्या बोल सकते हो, फ्रीक्वेंसी इंटू एल। सिमिलरली यहाँ पे आप बोल सकते हो वन अपॉन टी को फ्रीक्वेंसी इंटू सी। मैं कुल मिला के इतना कहना चाह रहा हूँ कि आपका जो एक्सएल है is directly proportional to frequency है। यहाँ पे एक्सएल देखो इनवर्स प्रोपोर्शन में फ्रीक्वेंसी के, एक्सी इनवर्स प्रोपोर्शन में फ्रीक्वेंसी के। अगर इनके बीच में ग्राफ बनेगा तो डायरेक्ट प्रोपोर्शन में ऐसे बनेगा, इनवर्स प्रोपोर्शन में ऑब्वियसली इस तरह का ग्राफ बनेगा कि एक जब बढ़ रहा है तो दूसरा घट रहा है, ठीक है। अगर आपने एक्सी को यहाँ पर रख दिया, एफ को यहाँ रख दिया, तो आप या फिर उल्टा कर दिया, एफ को यहाँ रख दिया, एक्सी को यहाँ रख दिया, तो एफ को बढ़ाने पर एक्सी घटेगा। तो आप देखो जैसे जैसे एफ आगे को बढ़ रहा है वैसे वैसे एक्सी नीचे को घट रहा है। तो ये एक मेन बात, और यही इस वाले में छोटे से में टॉपिक में कही गई है, जो मेरे ख्याल से यहाँ कहीं पे दिख रहा था लिखा हुआ। ये देखो इसमें सिर्फ इतनी ही बात कही गई। और एक बहुत खास बात, बहुत खास बात जहाँ से क्वेश्चन बन सकता है एक दो मार्क्स का, आप खुद सोचो एक्सएल इज इक्वल टू कितना आ रखा है, टू पाई एफ एल, और XC is equal to कितना आ रखा है, two pi, sorry one upon two pi F C. अब इसमें कैच क्या है, इसमें कैच ये है फॉर डीसी, डीसी के लिए फ्रीक्वेंसी कितनी होती है सर, जीरो होती है। क्यों फ्रीक्वेंसी जीरो होती है? फ्रीक्वेंसी का मतलब होता है सर साइकिल कंप्लीट हो, साइकिल बनती कहाँ है वहाँ पे डीसी में, डीसी तो कांस्टेंट रहता है ना, डीसी में फ्रीक्वेंसी का सवाल ही नहीं होता, तो इसलिए डीसी में फ्रीक्वेंसी जीरो। अब जब डीसी में फ्रीक्वेंसी जीरो होगी तो दो केस बनेंगे कि एक्सएल की वैल्यू कितनी जाएगी, जीरो, क्योंकि फ्रीक्वेंसी जीरो, या फिर एक्ससी की वैल्यू कितनी जाएगी जब फ्रीक्वेंसी जीरो होगी तो इन्फिनिटी। और ये क्या है, they are kind of resistance. आप प्लीज़ देखिए, मैं बार बार कह रहा हूँ कि रिएक्टेंस है, रिएक्टेंस है, मैंने पीछे कहा था। इसका मतलब यहाँ से कोई रिएक्टेंस नहीं मिलेगा, यानी कोई रेजिस्टेंस नहीं मिलेगा। किसके केस में, ये इंडक्टर का केस है। यानी जब हम डीसी करंट को यूज़ करते हैं, डीसी करंट को, और रास्ते में हम कोई इंडक्टर लगा देते हैं, तो कोई भी रेजिस्टेंस इंडक्टर से हमें फील नहीं होगा, यानी रेजिस्टेंस कोई फील नहीं होगा। लेकिन अगर हम डीसी करंट, ये डीसी करंट को भेज रहे हैं हम दोनों टाइम, कैपेसिटर से होकर भेजते हैं, कैपेसिटर ब्लॉक कर देगा, यहाँ से तो पूरा आई का आई भेजेगा, बिल्कुल कोई कमी नहीं होगी, कुछ भी नहीं होगा, रेजिस्टेंस फील ही नहीं होगा, इधर इवन ये कहता है पोटेंशियल ड्रॉप ही नहीं होगा, यानी कि बिल्कुल स्मूथली जाएगा इंडक्टर के केस में। लेकिन आप देखें कैपेसिटर के केस में ये कहता है इन्फानाइट रेजिस्टेंस प्रोवाइड होगा, यानी कि कैपेसिटर ब्लॉक कर देगा डीसी करंट को। इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट करंट है कि क्वेश्चन है कि why capacitor blocks DC current, ये उसका रीजन है, यही वाला, ये पीछे लिखा है चीज़ें, आप प्लीज़ इसे ध्यान से देखना, ठीक है। ये भी हो गया। अब एक तीसरा टॉपिक हमारे पास बच गया, चौथा टॉपिक उसका वो है कि अगर हमने ना एलसीआर तीनों को कनेक्ट कर लिया आपस में, ठीक है, ये एक इंटरेस्टिंग टॉपिक है, छोटा सा ही टॉपिक है। देखो इधर देखो, मान लेते हैं ये हमारे पास एक एल है इंडक्टर, ये हमारे पास कैपेसिटर है सी, और ये हमारे पास एक रजिस्टेंस रजिस्टर लगा रखा है आर।
ठीक है। इन तीनों को हमने एक सर्किट से जोड़ दिया जो कि एसी सर्किट है। फिर से वही काम E is equal to E naught sine omega T नाम का हमें पोटेंशियल वगैरह में दे रहे हैं सिस्टम में। ये एल है, ये सी आर है, यानी आर मतलब रेजिस्टेंस, सी मतलब कैपेसिटेंस और एल मतलब इंडक्टेंस है। वही काम करेंगे जो हम कर रहे थे, ठीक है ना। क्या करें, कैसे करें, देखते हैं इस बारे में। मैं तो कह रहा हूँ कुछ इसमें करने लायक है क्या यहीं से देख के, डायरेक्ट ही कर लेंगे। अच्छा अच्छा ठीक है, इसमें कोई कैलकुलेशन नहीं है, इसमें कोई डेरिवेशन नहीं है, सिंपल काम है। देखो मैं बताता हूँ, आप मुझे बताओ कि ये है we are, we are मतलब potential difference across this resistor, या जिसे आप ई आर कहना चाहो तो ई आर कह, यार ई आर ही कह लेते हैं क्योंकि हम ई ई बोल रहे हैं ना बार बार टर्म्स में, तो आप कंफ्यूज हो जाओगे अदरवाइज। तो ऐसा करते हैं, ये हो गया आपका ई आर। अब आप समझ रहे होंगे ई आर मतलब पोटेंशियल डिफरेंस या E M F across resistor. और मुझे बताओ E M F across inductor सही है, और क्या ई एम एफ अक्रॉस ये सही है? सही है क्या सर? हाँ सर सही है। आप आ, मेरी बातें शायद समझ पा रहे होंगे। मुझे इवन ई के प्लेस पे बात ना करके मुझे वी के प्लेस पे बात करनी चाहिए, लेकिन वी और ई एक ही बात है। चलो पीछे उन्होंने वी में लिख दिया अब उसे, यार आप कंफ्यूज मत होना, ठीक है, एक ही बात है, पोटेंशियल आप समझ रहे हो। क्यों लिखा सर मैंने ऐसा? क्योंकि मुझे पता है ना कि जब मैं रजिस्टर के लिए बात कर रहा हूँ, जब मैं इंडक्टर के लिए बात कर रहा हूँ, जब कैपेसिटर के लिए बात कर रहा हूँ, कौन लीड कौन लैग करता है। अगर आपने पहले पीछे देखा होगा इंडक्टर के केस में इंडक्टर लीड करता है, मैंने बोलता I P L, inductor में पोटेंशियल लीड करता है, ये पोटेंशियल ही है तीनों के तीनों। तो आपको दिख रहा होगा इंडक्टर के केस में पोटेंशियल लीड करता है करंट को, करंट क्योंकि कहाँ पे होता है, रजिस्टर और करंट एक ही डायरेक्शन में, तो ये करंट ही है, ठीक है। इंडक्टर लीड करता था हमेशा, आपको याद होगा, और सी सी एल का मतलब करंट, करंट, अ, कैपेसिटर के केस में लीड करता है, तो इसलिए करंट कैपेसिटर के केस में लीड करता है, कैपेसिटर से आगे चले गया। और करंट और रजिस्टर दोनों के दोनों एक दूसरे के डायरेक्शन में होता है, प्योर रजिस्टर वाला केस, इसीलिए तीनों के तीनों आपको शायद समझ में आ रहा होगा ऐसे बनेंगे। अगर मैं इन तीनों जो पोटेंशियल्स बने हुए इनका हिसाब किताब लगाने की कोशिश करूं तो मैं अगर कह दूं यार वी कह लेता हूँ यार, मुझे भी फील नहीं आ रहा ई में, वी कह देता हूँ, ठीक है। तो मैं अगर कह दूं कि ये यहाँ पर वी एल वी सी का डिफरेंस होगा ना, क्योंकि अगर मैं मान लेता हूँ इन दोनों में जो भी बड़ा छोटा होगा उसके अकॉर्डिंग मैंने ले लिया, कुल मिला के आया। अब इन दोनों का नेट कैसे निकलेगा, आप जानते हैं पैरेललोग्राम लॉ से ये निकलेगा, तो वी इतना निकलेगा नेट। आप चाहो तो उसे वी नेट कह लो या जो मन आ रहा है आपका वो कह लो। Is equal to, क्या आपको नहीं लगता कि पाइथागोरस वगैरह लगा के हम बोल सकते हैं कि वी आर का square plus V L minus V C का होल स्क्वायर। तो इस तरीके से एक तो आपको क्या मिल गया, नेट पोटेंशियल मिल गया इन तीनों का। इन तीनों को ज्वाइन करने पे जो नेट पोटेंशियल आता है उसकी वैल्यू मैंने देख दी नीचे पे वी आर स्क्वायर ये जो है, ठीक है। अब दूसरा एक छोटा सा काम ये भी कर सकते हैं कि इसके कोरस्पॉन्डिंग जो रिएक्टेंस होता है वो क्या होता है, एक्सएल।
उसके करस्पॉन्डिंग क्या होता है, आर रजिस्टर रेजिस्टेंस, इसके करस्पॉन्डिंग क्या होता है, एक्स सी। इसको आप फाइनली ये भी बोल सकते हो कि रेजिस्टेंस तो यहाँ रहा और इनका जो नेट हो गया वो क्या हो गया, एक्स एल माइनस एक्स सी या एक्स एल और एक्स सी का डिफरेंस। जब आप इसे सॉल्व करोगे तो आप इनका जो रिजल्टेंट होगा उसे हम स्पेशल नाम देते हैं जेड, यानी जो इस पूरे सिस्टम में एलसीआर सिस्टम में नेट रेजिस्टेंस प्रोवाइड करवाया जाता है उसको एक अलग से नाम दिया जाता है, उसको कहते हैं इम्पीडेंस, जिसे जेड से रिप्रेजेंट करते हैं। तो जेड किसके इक्वल होता है, पाइथागोरस लगा दो, रेजिस्टेंस के square plus XL minus XC के होल स्क्वायर के बराबर। क्या आप मेरी यहाँ तक की बात समझ पा रहे हो जो मैंने लिखा? इसका मतलब डियर स्टूडेंट्स क्या होगा, बस हो गया, खत्म हो गया, खत्म हो गया, खत्म हो गया। यानी कि Z बराबर जो मेरे पास निकला पीछे वो निकला रेजिस्टेंस का स्क्वायर और वो दोनों का जो नेट होगा उसके हिसाब किताब लगा के स्क्वायर। अब एक जनरल नॉलेज से सोचते हैं, ये इम्पीडेंस को हमें मिनिमम करना है, कैसे कर सकता हूँ सर? एक अच्छा सा केस लग रहा है, if XL minus XC zero हो गया, अगर ये जीरो ही कर दिया हमने पूरा, अरे कब होगा, जब एक्सएल एक्सी के बराबर हो जाएगा। तो ये वो केस है जब जेड मिनिमम हो जाएगा और किसके बराबर हो जाएगा, सिर्फ स्क्वायर रूट के अंदर आर स्क्वायर के, यानी आर के, क्योंकि अब रजिस्टर तो नहीं हटा सकते ना यार, आप रजिस्टर तो नहीं हटा सकते ना, फिर जलाओगे किसे, बल्ब को जला, जलाने के लिए तो रख रखा वहाँ पे, इसलिए रजिस्टर को तो नहीं हटा सकते, लेकिन इनको जीरो, इन दोनों को इक्वल कर दिया, जीरो नहीं करा, एक्सएल और एक्सी हो रहे हैं, काम कर रहे हैं, लेकिन इन दोनों की वैल्यू अगर इक्वल हो जाए तो दोनों काट देंगे एक दूसरे को और हमें जेड मिनिमम मिल जाएगा, इंपिडेंस मिनिमम हो जाएगा। और अगर इंपिडेंस मिनिमम होगा, खुद सोचो जब करंट को रेजिस्टेंस मिनिमम मिल रहा है तो करंट क्या होगा, मैक्सिमम होगा। तो ये वो केस है। अब आपको एक बात समझ में आ गई कि अगर हमें एलसीआर सर्किट में मैक्सिमम करंट चाहिए इस सर्किट में, तो बहुत ज़रूरी है, बहुत अच्छी कंडीशन है कि हम एक्सएल और एक्ससी को आपस में बराबर कर दें। और इसको अगर हम थोड़ा और खोलें तो एक्सएल का मतलब था ओमेगा एल और एक्ससी का मतलब था वन अपॉन ओमेगा सी। इसे हम फर्दर सॉल्व करें तो ओमेगा स्क्वायर एल सी बराबर वन हो जाएगा। फिर हम इसे फर्दर सॉल्व करें, omega square is equal to one upon L C हो जाएगा। फर्दर सॉल्व करें तो omega is equal to one upon root L C हो जाएगा। बस यही है एक फ्रीक्वेंसी जिसे हम कहते हैं रिजोनेटिंग फ्रीक्वेंसी। रिजोनेटिंग फ्रीक्वेंसी क्यों कह रहे हैं इसे रिजोनेटिंग फ्रीक्वेंसी? क्योंकि इसमें एक्सएल और एक्सी दोनों मैच कर गए, मिल गए, आपस में एक जैसे हो गए। और इससे फ़ायदा क्या हुआ, इस पर्टिकुलर केस में जब रेजोनेटिंग फ्रीक्वेंसी में हम एसी सर्किट को चलाएंगे उस समय हमें मैक्सिमम करंट मिलेगा। यानी कि ये जो एसी सर्किट हमारा जो ये बना हुआ है यहाँ पर सर्किट, इसमें अगर हम ओमेगा को कितना रख दें, वन अपॉन रूट एल सी, यानी जो भी इंडक्टेंस की वैल्यू और जो भी कैपेसिटेंस की वैल्यू भी उनका हिसाब किताब रख के ओमेगा को इतने के बराबर रखते हैं, हमें हंड्रेड परसेंट मैक्सिमम करंट मिलेगा आई का। क्यों? क्योंकि इस समय इंपिडेंस मिनिमम हो जाएगा। आप शायद समझ पा रहे होंगे, यहाँ से देखें इंपिडेंस मिनिमम क्यों होगा, करंट मैक्सिमम क्यों मिलेगा और कब मिलेगा, और रेजोनेटिंग फ्रीक्वेंसी क्या होती है वो शायद आपको समझ में आएगा। लास्ट टॉपिक करके इसे रेजोनेटिंग फ्रीक्वेंसी को करके खत्म कर रहा हूँ। ये बात मैंने आपको बताई रेजोनेटिंग फ्रीक्वेंसी। अब इस रेजोनेटिंग फ्रीक्वेंसी में एक बहुत ब्यूटीफुल सी चीज़ आ रही है, वो बता रहा हूँ मैं आपको, फिर उसके बाद नेक्स्ट टॉपिक पढ़ते हैं, उसके बाद थोड़ा ब्रेक भी ले लेना आप, ठीक है।
देखो होता क्या है ना यार, हमें समझ में आया कि ये ना फ्रीक्वेंसी की एक्सेस है, मान लेते हैं। हमें समझ में आया कि कोई एक स्पेसिफिक फ्रीक्वेंसी ऐसी मिलेगी जिसे हम रेजोनेटिंग फ्रीक्वेंसी कह रहे हैं, जिसके कोरस्पॉन्डिंग हमें मैक्सिमम करंट मिलेगा। ये मैक्सिमम करंट हमें मिली है यहाँ पर, मान लेते हैं। आपको मेरी बात समझ में आ रही है कि अगर यहाँ पे I max है तो और दूसरी बात क्या होगी, यहाँ पे आर पक्का मिनिमम होगा। मेरी बात समझो आप, पीछे मैंने बताया अभी आर मिनिमम होगा, मतलब मुझे इवन ये नहीं कहना चाहिए आर मिनिमम होगा, इवन I should say कि जेड मिनिमम होगा, मुझे कहना चाहिए कि जेड मिनिमम होगा, और जेड मिनिमम होगा और जो कि आर के इक्वल होगा, जो रजिस्टर आप यूज़ कर रहे हो उसके। इसमें क्या होता है ना कि इसके इस तरफ अगर आप जाओगे तो भी आपका करंट घटेगा, इस तरफ अगर आप जाओगे तो भी आपका करंट घटेगा। यानी फ्रीक्वेंसी आप रेजोनेटिंग फ्रीक्वेंसी से बढ़ाओगे तो भी घटेगा, घटाओगे तो भी घटेगा। क्यों घट रहा होगा सर? क्योंकि ना सर जब आप ऐसी इसके इधर या उधर चले जाओगे तो इसका मतलब आपने, क्योंकि ये कंडीशन तब आई थी जब एक्सएल और एक्सी बराबर थे, और इससे क्या हुआ था, जेड आपका मिनिमम हो गया था। क्यों? क्योंकि Z is equal to R square plus XL minus XC का होल स्क्वायर था। अब जब ये आप इस कंडीशन से हट जाओगे, यानी ये दोनों जब बराबर नहीं होंगे, तो ये भी कुछ ना कुछ वैल्यू देंगे, तो जेड कुछ ना कुछ बढ़ेगा, जेड बढ़ेगा तो करंट घटेगा, क्योंकि Z is a kind of resistance, इसलिए करंट दोनों तरफ घटेगा। अब इन दोनों में जरा फ़र्क समझना, इसका इस्तेमाल हम करते हैं एफएम वगैरह में, रेडियो वगैरह में, इन चीज़ों का काम होता है। मैं शॉर्ट में बताते हुए चलता हूँ। देखो क्या होता है, मान लेते हैं कि ये कोई एक फ्रीक्वेंसी की रेंज थी, जैसे 98.3 मेगाहर्ट्ज़ मान लेते हैं, कुछ था रेडियो मिर्ची या कुछ भी हम मान लेते हैं एग्जाम्पल के, इतने पे चलता है। मान लिया 92.5 मेगाहर्ट्ज़ पे कोई एक दूसरा एफएम स्टूडियो चलता है, दूसरा। अब इससे फ़ायदा ये होता है ना कि जब हमने 98 चलाया, 92 चलाया, इनमें बहुत भारी डिफरेंस नहीं है वैसे, लेकिन अगर आप देखोगे तो रेडियो फ्रीक्वेंसी हमारे चारों तरफ फैली ही है, सारी फ्रीक्वेंसी हमारे चारों तरफ घूम रही है, नहीं रेडियो के चारों तरफ घूम ही रही है, लेकिन वो किसी एक की आवाज़ हमें प्रॉपर सुना पा रहा है। अगर इसमें गाना बज रहा है, इसमें न्यूज़ चल रही है, तो हम गाने में जाते हैं तो हमें गाना ही सुनाई दे रहा है, न्यूज़ में जा रहे हैं तो हमें न्यूज़ ही सुनाई दे रही है। कायदे से ऐसा होना चाहिए था क्योंकि वो सब मिक्स हो रही है, हमें गाना न्यूज़ सब मिक्स सुनाई देनी चाहिए थी, लेकिन ये कॉन्सेप्ट यहाँ पे काम करता है, क्योंकि अगर आप सोचो इसके करस्पॉन्डिंग, क्योंकि ये जो येलो कलर की लाइन आ रही है करंट को शो कर रही है, आपको दिखना चाहिए कि अगर मैं बोलता हूँ कि ये करंट की एक्सिस है, यहाँ पर ये करंट की एक्सिस है जो कि ऑब्वियसली करंट की एक्सिस है, उसी के करस्पॉन्डिंग आपको मैक्सिमम करंट मिला है। यहाँ पे आपको करंट कितना मिलेगा, इसके करस्पॉन्डिंग इतना मिलेगा। क्या आप ऑब्जर्व कर पा रहे हैं कि इन दोनों करंट्स के बीच में बहुत गैप है, बहुत बड़ा गैप है, और ये बहुत बड़ा गैप ही कारण है जिसके कारण आपको ये तो सुनाई देगा इस फ्रिक्वेंसी में, लेकिन ये नहीं सुनाई देगा। लेकिन चलो अभी मैं बोलता हूँ, ये कुछ वैसी घटना है जैसे एक रेलवे स्टेशन में बहुत सारे लोग आपस में बात कर रहे हैं, आपस में क्या होता ही है, हल्ला गुल्ला चल रहा है, लेकिन वहाँ से आवाज़ आई है कि आपकी गाड़ी टिकट संख्या प्लेटफॉर्म नंबर दो पर चढ़ चुकी है, बहुत ऊंची आवाज़ थी, वो सुनाई दी। अब उस वो आवाज़ हमें कैसे हाईलाइट कर गई और बाकी आवाज़ कैसे लो हो गई, क्योंकि उनके बीच में फ़र्क आ गया बहुत ज़्यादा, आई का फ़र्क आ गया, करंट का फ़र्क आ गया, करंट मतलब एनर्जी का फ़र्क आ गया, उसके कारण हम डिफरेंशिएट कर पाए दोनों आवाज़ों को। वैसा ही कुछ यहाँ पे होता है, जब इसको हाई करंट मिल जाता है जिसमें हम नोब को ले जाते हैं, वहाँ पे हमें हाईएस्ट करंट मिल जाता है, मैक्सिमम करंट, जिसके कारण उसको हाईएस्ट एनर्जी मिलती है और वो तो हमें सुनाई देता है, मिल तो दूसरे को भी रहा था लेकिन करंट इतना लो रहता है कि वो कैंसिल हो जाता है ऑलमोस्ट। लेकिन अगर हमें इसको बजाना है तो हम क्या करेंगे, हम नोब को इस पर शिफ्ट करेंगे। जैसे ही हम नोब को इस पर शिफ्ट करेंगे अब वो ग्राफ इधर शिफ्ट होगा और इधर शिफ्ट होने से अब मैक्सिमम करंट इसको मिलने लग जाएगा। अब ध्यान से देखो प्लीज़, ध्यान से देखो, ये लास्ट स्टेप है इसका। मैक्सिमम करंट इसको मिलने लग जाएगा, जिसके कारण अभी ऐसा जाएगा और आप देख सकते हो अब उल्टा हो गया सिनेरियो, क्योंकि अब इसके करस्पॉन्डिंग तो इसको मैक्सिमम मिलने लग गया जो कि इत, इतना है, इतना है, लेकिन इस वाली फ्रीक्वेंसी को अब देखो फिर कितना मिलने लग गया, कम मिलने लग गया। अब वो फ्रीक्वेंसी लो उस पर चले गई और ये वाले पे मैक्सिमम मिल गया करंट। ये छोटा सा फंडा काम करता है यहाँ पे, ठीक है, पता नहीं आप समझे होंगे। इसमें एक छोटा सा मैं आपको कैच बताता हूँ कि क्या दिक्कत हो सकती है। देखो एक तो ये था ग्राफ हमारा, ठीक है, सोचो वहीं पर एक दूसरा ग्राफ ऐसा बन जाए, ऐसा। आपको दोनों ग्राफ में फ़र्क लग रहा होगा, वाइट और ब्लू में। वाइट वाला आपको थोड़ा संकरा सा लग रहा होगा, नैरो लग रहा होगा, शार्प लग रहा होगा, लेकिन ब्लू वाला आपको शार्प नहीं लग रहा होगा। और इसमें ब्लू वाला हमारे लिए घाटे का सौदा है, वाइट वाला अच्छा है। इसको कहते हैं क्यू फैक्टर। क्यू फैक्टर जितना अच्छा रहे, ज़्यादा रहेगा, उतना अच्छा हमारे लिए वो रेडियो या वो इक्विपमेंट रहेगा। इसी को कहते हैं कि क्यू फैक्टर जितना अच्छा रहेगा उसकी कॉस्ट उतनी अच्छी रहेगी। क्या होता है इससे देखते हैं जरा। देखो, क्योंकि ना इस केस में अगर आप वही फंडा अपनाओ, देखो मैं आपको दिखा देता हूँ यार बना के, देखो प्लीज़ थोड़ा ध्यान से देखना, ध्यान से देखना। दो केस लेके चल लेते हैं, देखना जरा। एक तो केस है जिसमें हम शार्पनेस के साथ चल रहे हैं, शार्पनेस है जिसमें बहुत ज़्यादा शार्पनेस है ऐसे करके, और एक केस हम ले रहे हैं जिसमें शार्पनेस नहीं है, ये, वो ये वाला केस है। अब दे, अब देखना एक मिनट, अब देखना, मान लेते हैं मैं यहाँ से कुछ एक फ्रीक्वेंसी एफ वन है लेट से, उससे मैं एफ टू तक आया, यहाँ पे मेरी फ्रीक्वेंसी एफ वन है और जितना डिस्टेंस मैंने उसमें लिया उतना ही डिस्टेंस ऑलमोस्ट मैं लेने की कोशिश कर रहा हूँ, ये मैंने लिया। अब आप फ़र्क देखो, इस एफ टू की करस्पॉन्डिंग आई यहाँ पे मिल रहा है, एफ वन में तो आई हमें यहाँ पे मिल ही रहा था बहुत है। ये डिफरेंस पकड़ पा रहे हो आप, ज़्यादा है या फिर ये वाला ज़्यादा है, पकड़ना ज़रा, क्योंकि इसके करस्पॉन्डिंग हमें आई ए मिला, इसके करस्पॉन्डिंग हमें आई ए मिला कि ये डिफरेंस ज़्यादा है, सर ये डिफरेंस ज़्यादा है। ऑब्वियसली यहाँ पर जो फिल्टर हो पाएगा ज़्यादा हो पाएगा, दूसरे वाले में फिल्टर ज़्यादा नहीं हो पाएगा, इसलिए उनके ओवरलैप करने के चांसेस बढ़ जाएंगे। इवन अगर मैं इसके थोड़े बगल आके ले लूँ तो इसके करस्पॉन्डिंग जो करंट आएगा वो ऑलमोस्ट जितना पीक आया था उसके ही ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट बराबर है, बहुत कम गैप है, और यहाँ पे ओवरलैपिंग हो जाएगी, आप गाने और न्यूज़ एक साथ सुन लोगे यहाँ पे, तो इसलिए गड़बड़ हो जाएगा। इसलिए ये वाला केस गड़बड़ होगा जहाँ पे फ्लैट टाइप का हो रहा है, जहाँ पे शार्प है वो केस हमारे लिए अच्छा है, ठीक है। आई थिंक आपको समझ में आया होगा। और इसी ग्राफ में अगर मैं आपको दिखाने की कोशिश करूँ, इसी ग्राफ में अगर आप देखोगे ये आई मैक्सिमम पे चले गया, इस वाले का आई यहाँ पे पहुँचा, इसका आई यहीं पे पहुँच पाया। आई कम क्यों हो रहा होगा? क्योंकि रेजिस्टेंस बढ़ रहा होगा। तो आप समझ पाओगे कि लास्ट वाले का रेजिस्टेंस जरूर ज़्यादा होगा, आर थ्री जरूर ग्रेटर होगा, तभी उसका करंट कम हुआ, बस यही केस है, ठीक है। और इसी में इसका एक छोटा सा डेरिवेशन है हल्का सा, वो मैं आपको बता देता हूँ, किसका क्यू फैक्टर से रिलेटेड है, बात मैं आपको हल्की सी बात बता देता हूँ। इसका एक फॉर्मूला होता है ना यहाँ पे, हाँ देखिए क्यू फैक्टर को आप ऐसे डिफाइन करोगे, क्यू फैक्टर होता है V L, V L upon V R कह लो या V C upon V R कह लो, एक ही बात है। क्यों सर? क्योंकि ये हम बात कर रहे हैं रेजोनेटिंग, जब हम रेजोनेंस आया उस समय की बात चल रही है, और उस समय क्योंकि आप जानते हो कि V L is equal to कितना, देखो मैं दिखाता हूँ, पहले एक केस लेके चलते हैं V L upon V R वाला, ध्यान से देखना। वी इज इक्वल टू क्या होता है, आई आर, तो आई इंटू आर, एल के केस में, इंडक्टर केस में आर का काम कौन करता है, एक्सएल, आई इंटू आर। तो ये हमारे पास हो गया ओमेगा एल अपॉन आर. तो कुल मिला के हमारे पास जो क्यू फैक्टर निकल रहा है वो ओमेगा एल अपॉन आर निकला। ओमेगा कितना होता है रेजोनेटिंग फ्रिक्वेंसी के टर्म में पीछे निकाला one upon root L C, ध्यान से देखो, और ये हो जाएगा एल अपॉन आर. आप इसे सॉल्व करोगे, इसे root L into root L कहा जा सकता है, तो एक रूट एल से एक रूट एल कट गया, तो कुल मिला के root L upon C one upon R आ गया, ये हो गया। आप यही काम इस वाले केस में भी कर सकते हो, क्योंकि वी सी को क्या लिखोगे, आई इंटू एक्स सी, और ये क्या हो जाएगा I R. I into X C को क्या लिखोगे, I one upon omega C, यही होता है, आई आई तो कट गए और ये आर, तो आपके पास कुल मिला के बच गया one upon omega C into R. और ओमेगा को क्या लिखोगे, one upon root L, root L फिर से ऊपर जाएगा, रूट एल सी ऊपर जाएगा, और नीचे क्या बचेगा, सी इंटू आर. और आप इसे सॉल्व करोगे क्या बनेगा, रूट एल अपॉन सी फिर से वन अपॉन आर. दोनों के इसमें आपको सेम फॉर्मूला मिलेगा, इसलिए मैंने उसे डिराइव आपको करा दिया, मुझे लगता नहीं कि आपको प्रॉब्लम हुई होगी। इसमें दिखा रखा है एक्चुअली, मैंने आपको सिर्फ सॉल्व, सॉल्व करके दिखा दिया ताकि आपको प्रॉब्लम ना हो इसमें। आई होप आपको ये भी समझ में आ गया होगा। अब हम पढ़ते हैं स्टूडेंट्स पावर के बारे में।